On the bell notifications to receive the updates directly in your device. For more videos, press the subscribe button and also turn on the bell notifications to receive the updates directly in your device.
नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सभी लोग? मैं विकास नेहरा फिर से एक बार आ गया हूं लाइव आप सभी लोगों के लिए हमारी ऑनगोइंग लाइव linux ट्रेनिंग का Session नंबर 150 लेकर। और आज के Session में हम बात करने वाले हैं मेल सर्वर्स के कॉन्फ़िगरेशन के बारे में। आज का जो Session है ये अपने आप में बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, बहुत ही डिटेल्ड होने वाला है और बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट भी, क्योंकि आज के इस Session पर बेस्ड आने वाले कई सेशंस आपको देखने को मिलने वाले हैं। क्योंकि आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं मेल सर्वर्स का कॉन्फ़िगरेशन, तो आज के इस Session में मैं आपको वो सारी चीज़ें बताऊंगा, वो सारे कॉन्सेप्ट बताऊंगा जो आने वाले सेशंस में यूज़ होंगे। और अगर आपने आज का Session मिस कर दिया तो आने वाले सेशंस में आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिलेंगी। तो सबसे पहले तो मैं आपसे कहूँगा कि आप इस Session को बाकी सभी लोगों के साथ शेयर कर दीजिए, अपने ग्रुप्स में भी और बाकी दूसरी प्लेटफॉर्म्स पर भी, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आज के Session को ज्वाइन कर सकें, इससे बेनिफिट उठा सकें। और आने वाले सेशंस क्योंकि इस पर बेस्ड होंगे तो उनको हेल्प भी मिलेगी। और आज के इस Session में आपको वो सब बहुत आसानी से सीखने को मिलेगा जिसको सीखना आपके लिए बहुत ज़रूरी भी है और उसको कहीं पूरा आपको ऐसा डॉक्यूमेंट नहीं मिल पाता है जिससे आप आसानी से इन कॉन्सेप्ट्स को पकड़ पाएँ और मेल सर्वर्स के कॉन्फ़िगरेशन सीख सकें। तो एक तो आपसे मेरी गुजारिश रहेगी कि Session में अंत तक बने रहिएगा और कहीं भी अगर कुछ ऐसा है जो आपको समझ नहीं आता है तो आप लाइव चैट के माध्यम से कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। लेकिन आप यहाँ कमेंट तभी कर पाएंगे अगर आपने पहले से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखा होगा। तो जल्दी से आप न केवल इस वीडियो को लाइक कर दीजिए बल्कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि हम चाहते हैं कि एक तो आपको अपडेट्स समय से मिलते रहें और आप अपनी क्वेरीज को यहाँ पोस्ट कर पाएँ। <clears throat> अभी मैं देख पा रहा हूँ कि हमारे साथ सिर्फ 30 लोग ही लाइव फीड में जुड़े हैं। थोड़ा सा इंतज़ार करेंगे जब तक आप मुझे बताइए कि क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं या नहीं। मैं आपके इनपुट्स का वेट कर रहा हूँ। Loud and clear, thank you Azeem Hasan भाई, थैंक यू सो मच। तो दोस्तों आज का जो Session है ये अपने आप में स्पेशल Session होने वाला है, क्योंकि मैंने आपसे एक प्रॉमिस किया था जब मैंने आपको एसएसएच वाले सेशंस का मैंने लाइव ब्रॉडकास्ट किया था, और तो मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि एसएसएच में लॉगिन अलर्ट्स का मेल हम कैसे जनरेट कर सकते हैं, ये चीज़ मैं आपको आने वाले Session में बताऊंगा। ये चीज़ मैंने आपको बोली थी, आप में से कई लोग उसको भूल गए होंगे। जब मैंने आपको एसएसएच बैनर और बाकी एसएसएच के सेशंस कंडक्ट किए थे तब मैंने आपको बताया था कि आने वाले टाइम में जब हम सर्वर्स कंडक्ट करेंगे तो मैं आपको एसएसएच लॉगिन अलर्ट्स का कॉन्फ़िगरेशन करना भी सिखाऊंगा। और तब क्योंकि एक चैलेंज था जो आ रहा था कि हम जो पब्लिक सर्विस प्रोवाइडर ईमेल जो हम यूज़ करते हैं, जैसे कि जी मेल है, याहू है, उस पर अलर्ट्स नहीं भेज पा रहे थे। अपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर तो हम एस एस एच अलर्ट या दूसरे अलर्ट को कॉन्फ़िगर कर पाते हैं, लेकिन यहाँ सबसे बड़ा चैलेंज ये आता है कि अगर हम पब्लिक ईमेल सर्विस प्रोवाइडर का यूज़ करते हैं तो वहाँ अलर्ट्स नहीं जा पाते हैं, क्योंकि उनके ओन फिल्टरिंग मैकेनिज्म्स जो हैं वो उसको मेल को एक्सेप्ट नहीं करते हैं। तो मैं उस टाइम से इस इशू को फेस करता आ रहा था और फाइनली पिछले 10-12 दिन में मैंने लगातार इसको टेस्ट किया, ट्रबल शूट किया, इसमें जो भी इशूज़ थे उनको फिक्स किया और फाइनली अब हम उन सर्विस प्रोवाइडर्स पर भी मेल अलर्ट्स भेज पा रहे हैं, एस एस एच अलर्ट या दूसरे अलर्ट्स भेज पा रहे हैं। तो ये भी हम आज के Session में कवर करने वाले हैं। मैं अपना प्रॉमिस फुलफिल करने वाला हूं जो मैंने आपसे किया था एस एस एच वाले Session जब मैंने आपके लिए कंडक्ट किए थे तब। तो आज के Session में हम सबसे पहले Mail Server का आर्किटेक्चर जानेंगे, कौन-कौन सी टर्म्स उसमें यूज़ होती हैं उनके बारे में डिटेल में जानेंगे, हर एक चीज़, हर एक प्रोटोकॉल, हर एक टूल के बारे में ये हमें जानने को मिलेगा कि कौन सी चीज़ क्या है और उसको हमें कैसे यूज़ करना है और कब यूज़ करना है। दूसरा, आज के Session में हम सीखेंगे कि हम कैसे दूसरे यूज़र्स को मैसेज भेज सस-, भेज सकते हैं किसी linux मशीन के अंदर। फिर हम जानेंगे कि कैसे हम मेल्स भेज सकते हैं एक यूज़र अकाउंट से दूसरे यूज़र अकाउंट को और कैसे हम उसको देख सकते हैं। फिर हम आज के ही इस Session में sendmail का कॉन्फ़िगरेशन करेंगे RHEL 9 मशीन में और उसकी मदद से मैं आपको मेल्स भेजकर दिखाऊंगा कमांड लाइन इंटरफेस यानी कि टर्मिनल का यूज़ करते हुए। फिर हम S M T P relay mail server का कॉन्फ़िगरेशन करेंगे CentOS 8 मशीन के अंदर और मैं आपको यहाँ से जीमेल पर टर्मिनल से मेल भेजकर दिखाऊंगा लाइव। और उसके बाद हम रूट लॉगिन अलर्ट्स या कोई दूसरे अलर्ट्स को कैसे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं वो मैं आपको सिखाऊंगा। और सबसे लास्ट में जिसका आपको बेसब्री से इंतज़ार रहता है, हमारी गिव अवे क्विज होगी। तो आज के Session में इतनी सारी चीज़ें हम कवर करने वाले हैं और मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि Session को पूरा देखिएगा। अगर आपने कुछ भी मिस कर दिया तो आप फिर बहुत बड़ी प्रॉब्लम में फंस जाएंगे, आपको अधूरा ज्ञान मिलेगा जो मैं नहीं चाहता हूं कि आपको मिले। तो सही 2 मिनट के बाद हम आज के Session को स्टार्ट करने वाले हैं। अब मैं यहाँ से आपको सीधे लेकर चलूँगा एक डॉक्यूमेंट के अंदर जो मैंने सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए बनाया है, आसान भाषा में बनाया है। उस डॉक्यूमेंट के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि किस चीज़ का क्या मतलब है जब हम ईमेल सर्वर्स का कॉन्फ़िगरेशन करते हैं, कौन-कौन सी टर्म्स वहाँ यूज़ होती हैं, Mail Server का जो आर्किटेक्चर है वो क्या होता है और वो कैसे काम करता है। तो सारी चीज़ें हम सीखने वाले हैं। अब मैं यहाँ से आपको सीधे लेकर चलता हूँ डॉक्यूमेंट के अंदर। देखिए, <clears throat> mail server architecture and terminology. Mail server के अंदर कौन-कौन सी टर्म्स हैं जो यूज़ होती हैं और उसका आर्किटेक्चर कैसा है, वो कैसे काम करता है जो Mail Server है, उसमें कौन-कौन सी प्रोटोकॉल्स यूज़ होती हैं, कौन-कौन से टूल्स यूज़ होते हैं, वो सब कुछ हम डिटेल में जानने वाले हैं। तो अगर हम बात करें ईमेल प्रोटोकॉल्स की, तो जनरली तीन तरह के प्रोटोकॉल्स हम मेल सर्वर्स में यूज़ करते हैं।
पोप प्रोटोकॉल जिसको हम पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल बोलते हैं, IMAP प्रोटोकॉल यानी कि इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल, या फिर SMTP यानी कि Simple Mail Transfer Protocol. तो ये जो तीन प्रोटोकॉल्स हैं ये जनरली हम यूज़ करते हैं मेल सर्वर्स के अंदर। तो the common protocol for email delivery are post office protocol, instant message protocol and simple mail transfer protocol. तो यही मैंने आपको बताया कि जो सबसे कॉमन है वो POP, IMAP और SMTP, ये तीनों ही हैं। Each of these protocols has standard standard methodology to deal with the emails and has defined functions. इनमें से हर प्रोटोकॉल का अपना मेथड मेथोडोलॉजी है और हर एक का अलग तरीके का फंक्शन होता है जब हम ईमेल सर्वर्स की बात करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं पोप प्रोटोकॉल की, यानी कि post office protocol. Post office protocol है क्या? आप कई बार जब मेल क्लाइंट यूज़ करते हैं उसमें आप जब मैनुअली कॉन्फ़िगरेशन कर रहे होते हैं तो वहाँ आपको सेलेक्ट करना होता है POP3, IMAP. तो ये क्या है और इसकी क्यों ज़रूरत पड़ती है, वो सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों <clears throat> जो POP है, POP की फुल फॉर्म होती है post office protocol. Email clients जो हैं वो POP प्रोटोकॉल का यूज़ करते हैं। POP protocol support in server to download the emails. Email server से मेल को डाउनलोड करने के लिए POP यानी कि पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल का यूज़ किया जाता है। This is primarily one way protocol and does not sync back to the email servers. ये सिर्फ और सिर्फ मेल्स को डाउनलोड करने के लिए यूज़ किया जाता है, मेल को भेजने के लिए यूज़ नहीं किया जाता। यानी कि ये वन वे प्रोटोकॉल है, सिर्फ आपका जो मेल है उसको ये आपके लोकल मशीन में डाउनलोड करने का काम करता है सर्वर से। तो ये वन वे प्रोटोकॉल कहलाता है, यानी कि आप कह सकते हैं कि ये पुल प्रोटोकॉल भी है, पुल करने का काम कर रहा है। दूसरा है IMAP. IMAP का मतलब होता है internet message access protocol. IMAP protocol जो है वो जनरली ईमेल सर्वर्स में मेल्स को सिंक करने के लिए यूज़ किया जाता है क्लाइंट और सर्वर के बीच में, यानी कि आपकी मशीन और जो सर्वर है उसके बीच में मेल्स को सिंक करने का काम करता है। It allows two way sync of emails between server and the client machines. ये क्या काम करता है, आपकी मेल्स को भेजने का एज वेल एज रिसीव करने का काम करता है, यानी कि ये टू वे कम्युनिकेशन की तरह काम करता है। और <clears throat> जबकि जो मेल्स हैं वो सिर्फ आपके सर्वर पे स्टोर होती हैं। तो आपकी क्लाइंट मशीन से मेल को सर्वर पे भेजना और सर्वर से वापस उसको क्लाइंट मशीन में पुल करना, ये दोनों काम करता है IMAP प्रोटोकॉल। तीसरा है <clears throat> जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है वो है SMTP। SMTP ना हो तो IMAP और पोप काम ही ना करें। SMTP होता है simple simple mail transfer protocol. जो SMTP प्रोटोकॉल है ये प्रिंसिपल ईमेल प्रोटोकॉल भी कहलाता है। That is responsible for transferring the mails between one machine to another, या फिर आप कह सकते हैं कि फ्रॉम क्लाइंट टू सर्वर।
आपके क्लाइंट से सर्वर पर या एक सर्वर से दूसरे सर्वर पर मेल भेजने का काम होता है SMTP प्रोटोकॉल का। तो ये भी एक वन वे प्रोटोकॉल है, लेकिन यहाँ डिफरेंस ये है कि ये पुश प्रोटोकॉल होता है। आपके क्लाइंट से मेल को पुश करने का काम करता है सर्वर में या फिर सर्वर से दूसरे सर्वर में। अब इसको डिटेल में जानते हैं। एक यहाँ मैंने डायग्राम बनाया है आपके लिए। अगर आप ध्यान से इस डायग्राम पर फोकस करें तो यहाँ आप देखेंगे कि हमारे पास दो एजेंट मशीन्स हैं, यानी कि क्लाइंट मशीन्स हैं और दो सर्वर्स हैं। तो <clears throat> जो हमारा फर्स्ट एजेंट है वहाँ से हम एक मैसेज या एक मेल भेजना चाहते हैं अपने पहले Mail Server पर। तो यहाँ हम SMTP प्रोटोकॉल का यूज़ करेंगे, क्योंकि ये जो है ये पुश प्रोटोकॉल होता है। आपकी जो मेल है यहाँ क्लाइंट पर लिखी और आपने उसको सेंड कर दिया। अब सेंड करने के लिए कोई भी टूल यूज़ हो सकता है, send mail हो सकता है, पोस्टफिक्स हो सकता है, एक्सिम हो सकता है। तो किसी भी एक टूल या फिर उसको हम Mail Transfer Agent भी कह सकते हैं, उसका यूज़ करते हुए ये SMTP प्रोटोकॉल का यूज़ करेगा और आपकी मेल को भेज देगा आपके Mail Server पर। अब वो मेल वहाँ से हो सकता है कि दूसरे Mail Server पर जाए, तो वहाँ भी SMTP प्रोटोकॉल यूज़ होगी, क्योंकि यहाँ से भी ये आपकी मेल को पुश कर रहा है। अब जब जो दूसरा एजेंट है जहाँ पर वो मेल पहुँचना है, वहाँ उस मेल को डाउनलोड करने के लिए या उस मेल को पुल करने के लिए या तो आप वहाँ पोप प्रोटोकॉल का यूज़ करेंगे, यानी कि पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल, या फिर IMAP. तो यहाँ पोप प्रोटोकॉल का यूज़ हो रहा है और ये जो पोप प्रोटोकॉल है ये पुल प्रोटोकॉल है। आपकी मेल जो है वो सर्वर से क्लाइंट में पुल की जा रही है। तो यहाँ से आपको SMTP और पोप का जो डिफरेंस है वो समझ में आया होगा। SMTP जो है वो पुश करने का काम कर रहा है, पोप जो है वो पुल करने का काम कर रहा है। अब थोड़ा सा डिटेल में जानते हैं SMTP और Simple Mail Transfer Protocol क्या है। Is used for sending the emails only, not receiving. It is one way push protocol. SMTP uses same, uh, sim, uh, uses mail transfer agent, MTA जिसको हम बोलते हैं। SMTP जो है एक Mail Transfer Agent का यूज करता है, जैसे कि send mail हो गया, पोस्टफिक्स हो गया, एक्सिम हो गया, जिसकी मदद से कि आप मेल भेज सकें। पोप क्या है? पोप यानी कि post office protocol is used for receiving the emails, not sending them. तो पोप जो है वो मेल्स को रिसीव करने के लिए यूज होता है, सेंड करने के लिए यूज नहीं होता। It is one way pull protocol, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया। POP uses mail transfer agent tools like Dovecot for receiving the emails. तो पोप क्या काम करता है? Mail Transfer Agent टूल्स जो होते हैं, जैसे कि डोवकोट हुआ, उनकी मदद से मेल को रिसीव करता है। तीसरा है IMAP, यानी कि internet message access protocol. It is use for sending as well as receiving the emails, और इसीलिए ये जो है टू वे या फिर पुश पुल प्रोटोकॉल भी है। और IMAP जो है यानी कि इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल, ये जो Mail Transfer Agent यूज करता है, यानी कि जिसको हम एमटीए बोल रहे हैं, वो <clears throat> आपका जो है हो सकता है IMAP.
Mail Transfer Agent जो है, सॉरी डोवकोट, डोवकोट, एक मिनट गड़बड़ हो गया, मैंने इसमें शायद गलत मेंशन कर दिया। SMTP में आपके यूज़ होते हैं sendmail, पोस्टफिक्स और एग्जिम, करेक्ट। POP में आपका यूज़ होता है डोवकोट और IMAP में भी आपका यूज़ होता है डोवकोट। ये इसमें इसमें गड़बड़ है, मैं इसको करेक्ट कर दूंगा। तो IMAP में भी आपका डोवकोट यूज़ होता है। अब हम इसको डायग्राम की हेल्प से समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, अब इसी डायग्राम को मैंने मॉडिफाई कर दिया है। अब आप अच्छे से समझ पाएंगे कि अगर मैं जो मेरा पहला जो एजेंट है, यानी कि पहली जो क्लाइंट मशीन है लेफ्ट हैंड साइड में, यानी कि mail domain hyphen A B C dot com, यहाँ से कोई मेल भेजने की कोशिश करता हूँ तो S M T P protocol use होगी और वो मेल जाएगी पहले mail domain hyphen A B C dot com वाले Mail Server पर। फिर वहाँ से अगर वो मेल मुझे दूसरे सर्वर के थ्रू भेजनी है mail domain hyphen X Y Z dot com वाले एजेंट पर, तो वहाँ से फिर S M T P protocol use होगी और उस मेल को रिसीव करने के लिए जो क्लाइंट है वो या तो POP3 या फिर IMAP का यूज़ करेगा। वहीं अगर जो mail domain hyphen X Y Z domain है वहाँ से कोई क्लाइंट मशीन है जो मेल भेजना चाहता है मेरे पहले वाले सर्वर में या फिर पहले वाले एजेंट में, तो वहाँ से वो क्या होगा, SMTP protocol का यूज़ करेगा। फिर जो एक्स वाई जी डोमेन पर Mail Server है वो उस मेल को आगे भेजेगा ए बी सी वाले डोमेन वाले Mail Server पर, और वहाँ से वो मेल फिर डाउनलोड की जाएगी POP3 या IMAP प्रोटोकॉल का यूज़ होते हुए जो एजेंट है कहाँ पर, ए बी सी डोमेन के अंदर। तो इस तरीके से ये जो है काम करता है आपका Mail Server. तो ये उसका आर्किटेक्चर है, आपको समझ में आया इसलिए मैंने दोनों का कंपैरिजन आपको करके दिखाया है। SMTP मेल को पुश करने का काम करता है और जो पॉप है वो पुल करने का काम करता है, और IMAP से आप पुश या पुल दोनों कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं Mail Server को। अब यहाँ कुछ टर्म्स हैं जो यूज़ होती हैं जिनका आपको पता होना ज़रूरी है। <clears throat> MTA नाम की एक टर्म आपको सुनने को मिलती है जिसका मतलब होता है Mail Transfer Agent. और यहाँ इसमें जो टूल्स यूज़ होते हैं वो होते हैं आपके send mail, पोस्टफिक्स या फिर EXIM। एक होता है mail delivery agent. Mail delivery agent जो है एक्चुअली ये इंश्योर करता है कि जो आपकी मेल है वो प्रॉपरली रिसीव हो जाए, यानी कि जो फिल्टरिंग मैकेनिज्म यूज़ होता है उसको करने का काम करता है। जैसे कि आपने देखा होगा जब आपको मेल रिसीव होती है, कोई मेल तो आपके स्पैम फोल्डर में चली जाती है और कोई आपके इनबॉक्स में चली जाती है। तो ये कौन डिसाइड करता है? ये वही टूल यूज डिसाइड करता है जिसको हम मेल डिलीवरी एजेंट बोल रहे हैं। और यहाँ प्रोक मेल है जनरली जो यूज़ होता है, और भी बहुत सारे हैं। तो जो इस तरह के टूल्स हैं उनको हम मेल डिलीवरी एजेंट्स बोलते हैं। एक होता है मेल यूज़र एजेंट, आपको इसके बारे में पहले से पता होगा, आप लोग यूज़ भी करते होंगे। मेल यूज़र एजेंट क्या है? ये वो टूल है या फिर ये वो सॉफ्टवेयर है जिस पर आप अपनी मेल मेल कंपोज करते हैं, मेल रिसीव करते हैं। जैसे कि आपका जीमेल ऐप है मोबाइल के अंदर, वो एक मेल यूज़र एजेंट है, या फिर आउटलुक है या थंडरबर्ड है। तो वहाँ क्या है, वहाँ आप कंपोज भी कर सकते हैं मेल को, वहाँ से भेज भी सकते हैं और वहाँ पे रिसीव भी कर सकते हैं। मतलब यूज़र साइड में यूज़ होने वाला जो टूल है उसको आप मेल यूज़र एजेंट बोलेंगे।
SMTP मैंने बता दिया, simple mail transfer protocol, POP three यानी कि पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल थ्री, और IMAP क्या है, इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल। तो ये सब आपको पता होना ज़रूरी है इससे पहले कि हम कॉन्फ़िगरेशन की तरफ जाएं या फिर आगे प्रैक्टिकली चीज़ों को करके देखें। जो स्ट्रक्चर है ईमेल सिस्टम का, उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया मेल यूज़र एजेंट क्या है। मेल यूज़र एजेंट क्या है, it is the part of the agent और the client machine. It is a software where you write और कंपोज द EMails और where you read the emails. तो ये वो टूल है, ये वो सॉफ्टवेयर है, जैसे कि थंडरबर्ड हो गया, आउटलुक हो गया, या फिर जीमेल का ऐप हो गया, और भी बहुत सारे हैं। There are n number of such tools available. Mail transfer agent मैंने आपको बताया, Mail Server का सबसे मेन पार्ट है mail transfer agent. Mail transfer agent अगर ना हो तो आप मेल नहीं भेज पाएंगे। तो <clears throat> MTA is the part of email system that does most of the work of transferring emails from one computer to another. एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर पर मेल को भेजने का काम होता है आपका Mail Transfer Agent का। Once configured correctly, most users will have any direct interaction with the chosen MTA unless they wish to reconfigure it for any reason. और जब भी आप इसको सही से कॉन्फ़िगर कर लेंगे अपनी मशीन में, तो ज़्यादातर यूज़र्स उसी टूल का यूज़ करेंगे जो आपने पहले से कॉन्फ़िगर कर रखा है। अगर आपने पोस्टफिक्स कॉन्फ़िगर कर दिया तो पोस्टफिक्स यूज़ होगा, आपने send mail कॉन्फ़िगर कर दिया तो send mail होगा, फैच मेल है, क्यू मेल है, एग्जिम है। There are a lot of mail transfer agents that we use in Linux. फिर है एक mail delivery agent. Mail delivery agent के बारे में मैंने आपको बताया कि ये वो टूल है जो बैकग्राउंड में यूज़ होता है और फिल्टरिंग करने का काम करता है। तो जब भी कोई मेल जाती है या मेल रिसीव होती है आप कह सकते हैं, तो वहाँ उसको फिल्टर करने का काम जो है वो मेल डिलीवरी एजेंट का होता है और ये बैकग्राउंड में काम करता है। इसका आपको जनरली पता नहीं चलता, लेकिन ये अपना काम कर रहा होता है। SMTP क्या है, मैंने आपको बता ही दिया, simple mail transfer protocol. This protocol is used by the email system to transfer mail from one server to another. एक सर्वर से दूसरे पर या फिर क्लाइंट से सर्वर पर मेल को भेजने का काम होता है SMTP का। और फिर है सबसे important SMTP relay. SMTP relay क्या है? SMTP relay is a protocol that allows external SMTP server to be used for sending emails instead of the local SMTP server. Suppose कीजिए आपकी एक लोकल मशीन है और आप चाह रहे हैं कि जब मैं इस मेल से, इस मशीन से मेल भेजूं तो वो मेल इस मशीन से ना जाए, बल्कि जो मेरे डोमेन पर मेरा एक्चुअल ईमेल है उससे वो मेल जानी चाहिए। जैसे कि आप सपोज कीजिए आप चाहते हैं कि आपका जो जीमेल अकाउंट है वो मेल भेजे, लेकिन वो मेल आप अपनी लोकल मशीन से भेज पाएँ टर्मिनल से, तो इसको हम SMTP रिले बोलते हैं। तो इसको कॉन्फ़िगर भी हम आज के Session में करने वाले हैं। प्रैक्टिकली आपको करके दिखाऊंगा कि कैसे आप अपने वर्चुअल मशीन के टर्मिनल से कोई मेल लिखेंगे और वो मेल आपके एक्चुअल जीमेल अकाउंट का यूज़ करते हुए किसी दूसरे मेल एड्रेस पर चली जाएगी।
और यहाँ आप जो है बहुत सारे सर्विस प्रोवाइडर्स हैं जो यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हम जीमेल का यूज़ करने वाले हैं। अब एक कंपैरिजन कर लेते हैं, क्योंकि हम जो पहले कॉन्फ़िगरेशन करेंगे वो Mail Transfer Agents का करेंगे, यानी कि Mail Transfer Agent जो हैं जैसे कि send mail है, पोस्टफिक्स है, एग्जिम है, तो इनका हम यूज़ करने वाले हैं। आने वाले सेशंस में भी आपको देखने को मिलेगा कि मैं पोस्टफिक्स का कॉन्फ़िगरेशन आपके लिए लेकर आऊँगा और भी बहुत सारे टूल्स जैसे कि डोवकोट वगैरह का भी कॉन्फ़िगरेशन आपको करके दिखाऊंगा। तो जो एम टी एज़ हैं उसमें जो सबसे फेमस हैं वो है send mail, पोस्टफिक्स और एग्जिम। अब इनमें किसका क्या एडवांटेज है, क्या डिसएडवांटेज है, वो डिटेल में जान लेते हैं। अगर send mail की बात करें तो इसका जो सेटअप है वो बहुत अच्छा है, ईजिली ट्रांसपोर्टेबल है, सिग्निफिकेंट एडेप्टेबिलिटी इसके अंदर आपको देखने को मिलती है। वहीं अगर पोस्टफिक्स की बात करें, इसकी सिक्योरिटी ज़्यादा होती है, एक्सेसिबल हाई क्वालिटी डॉक्यूमेंटेशन, इसका बहुत अच्छा डॉक्यूमेंटेशन आपको अवेलेबल है, आपको ज़्यादा हेल्प मिलती है। हाई स्पीड क्यूइंग प्रोसेस है इसके अंदर, क्यू में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, सिंपल सेटअप है और send mail के साथ कंपेटिबिलिटी भी है इसकी। अगर आपने इधर पोस्टफिक्स यूज़ किया, हो सकता है उधर आप send mail यूज़ कर रहे हो, तो इसकी कंपेटिबिलिटी अच्छी है। वहीं अगर एग्जिम की बात करें तो इसके इसकी जो स्केलेबिलिटी है वो अच्छी है, send mail के साथ इसकी कंपेटिबिलिटी भी है, अडेप्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है, मतलब उसमें आप अकॉर्डिंगली चेंजेस कर सकते हैं, और इसका जो कम्युनिटी है वो बहुत बड़ा है और सपोर्टिव है। वहीं अगर डिसएडवांटेजेस की बात करें तो जो send mail है उसकी सिक्योरिटी कम होती है, कॉम्प्लिकेटेड कस्टमाइजेशन इसके अंदर होते हैं, मतलब आसानी से इसको कस्टमाइज नहीं किया जा सकता। वहीं जो पोस्टफिक्स है उसके अंदर जो कस्टमाइजेशन का प्रोसेस है वो भी काफ़ी चैलेंजिंग है, जबकि जो आपका एग्जिम है उसके अंदर आपकी जो स्पीड क्यूइंग है वो स्लो होती है और मोनोलिथिक आर्किटेक्चर इसमें हमें देखने को मिलता है। तो ये इनके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हैं। अब आपको अकॉर्डिंगली चूज़ करना है कि आप कौन सा अपने सर्वर के अंदर यूज़ करना चाहते हैं। अब मैं यहाँ से आपको सीधे लेकर चलूँगा मेरी linux मशीन के अंदर। तो आप देख पा रहे होंगे ये मेरी linux की मशीन है जो कि RHEL 9 पर रन कर रही है, और इस मशीन के अंदर मैंने तीन टर्मिनल ओपन किए हुए हैं। एक टर्मिनल में मैंने रूट यूज़र से लॉगिन किया हुआ है, दूसरे में मैंने विकास नेहरा यूज़र से लॉगिन किया हुआ है, और तीसरे में मैंने एक नेहरा नाम का यूज़र है जिससे लॉगिन किया हुआ है। तो तीन यूज़र अकाउंट्स मैं यहाँ यूज़ कर रहा हूँ, और तीन क्यों यूज़ कर रहा हूँ वो अभी मैं आपको बताऊँगा, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मैं आपको मेल सर्वर्स के कॉन्फ़िगरेशन करके दिखाऊं, उससे पहले आपको सिंपली मैसेज वगैरह भेजना आना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम linux मशीन के अंदर मैसेजेस भेज सकते हैं एक यूज़र से दूसरे यूज़र को। <clears throat> चलिए, तो आपने शायद सुना होगा, आप में से काफ़ी सारे लोगों को शायद पता भी होगा, बहुत से लोगों को हो सकता है कि ना पता हो। linux में एक कमांड होती है वॉल।
वॉल कमांड हम यूज़ करते हैं ब्रॉडकास्ट मैसेज सेंड करने के लिए। ब्रॉडकास्ट मैसेज का मतलब क्या है? जितने भी करंटली लॉग्ड इन यूजर्स हैं उन सभी के टर्मिनल्स पर आप अगर कोई मैसेज ब्रॉडकास्ट करना चाहते हैं, एक मैसेज सबको भेजना चाहते हैं, तो वो आप भेज सकते हैं वॉल कमांड का यूज़ करते हुए। आइए पहले जान लेते हैं कि कितने यूज़र्स हमारी इस मशीन में करंटली लॉग्ड इन है और उनके टर्मिनल्स कौन-कौन से हैं। तो डब्ल्यू कमांड में चला देता हूँ। देखिए root user P T S zero से लॉगिन है, जिस टर्मिनल का हम यूज़ कर रहे हैं। Vikas Nehra P T S one पर लॉग्ड इन है, यानी कि ये वाला टर्मिनल। और नेहरा नाम का एक यूज़र है जो कि पी टी एस टू पर है। मैं आपको दिखा दे दिखा भी देता हूँ। देखिए टी टी वाई यानी कि ये पी टी एस टू है और यहाँ मैं टी टी वाई कमांड चला देता हूँ तो ये पी टी एस वन है। अब हम वॉल कमांड का यूज़ करेंगे और एक मैसेज भेजकर दिखाएंगे बाकी जो दोनों दूसरे यूज़र्स हैं जो कि करंटली लॉग्ड इन है हमारी मशीन के अंदर। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ hi Nehra classes, system will be rebooted at ten P M I S T. मतलब मैं यहाँ से एक ब्रॉडकास्ट मैसेज भेज के इन्फॉर्म करना चाहता हूँ कि भाई दस बजे मशीन जो है वो रिबूट हो जाएगी, तब तक आप अपना काम जो है उसको सेव कर लीजिएगा। तो मैं लिखता हूँ वॉल, यानी कि वॉल क्या है, वॉल एक कमांड है। उसके बाद जो मैसेज मैं भेजना चाह रहा हूँ वो मैंने मेंशन कर दिया, hi Nehra classes, system will be rebooted at ten P M I S T. जैसे ही मैंने यहाँ से एंटर प्रेस किया, अब आप देखेंगे कि जो विकास नेहरा यूज़र है उसके टर्मिनल पर मैसेज डिस्प्ले हो गया। वहीं अगर हम नेहरा यूज़र के टर्मिनल पर जाते हैं तो वहाँ भी ये मैसेज डिस्प्ले हुआ है। यानी कि ये जो मैसेज जब हमने यहाँ रूट वाले टर्मिनल से भेजा था तो वो जो मैसेज है वो बाकी जितने भी दूसरे यूज़र्स थे जो करंटली लॉग्ड इन थे उनके टर्मिनल पर डिस्प्ले हो चुका है। तो इस तरीके से आप ब्रॉडकास्ट मैसेज भेज सकते हैं दूसरे यूज़र्स को। वहीं एक और तरीका होता है, अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ किसी एक या कुछ यूज़र्स को आपको मैसेज भेजना है, आप सभी को नहीं भेजना चाहते, मतलब आप ब्रॉडकास्ट नहीं करना चाहते, आप उसको यूनिकास्ट करना चाहते हैं या मल्टीकास्ट करना चाहते हैं, मतलब एक या एक से ज़्यादा को आप उसको भेजना चाहते हैं, तो वो आप कैसे कर सकते हैं। तो उसके लिए पहले आपको जानना होगा कि कौन सा यूज़र कौन से टर्मिनल में है। जैसे कि सपोज कीजिए मुझे विकास नेहरा यूज़र को मैसेज भेजना है, तो इससे हमें पता चल गया विकास नेहरा जो है वो पी टी एस वन पे है। अब यहाँ से अगर मैं विकास नेहरा यूज़र को मैसेज भेजना चाहता हूँ तो वो मैं कैसे भेजूँगा, उसके लिए मुझे राइट कमांड का यूज़ करना होगा। तो मैं यहाँ लिखूँगा राइट विकास नेहरा और उसके टर्मिनल का नाम पी टी एस वन। उसके बाद जो भी मैसेज मैं यहाँ से भेजना चाह रहा हूँ वो मैसेज मैं यहाँ मेंशन कर सकता हूँ। जैसे कि मैं लिख सकता हूँ hi hi Vikas how are you, और एंटर प्रेस कर देता हूँ। तो ये मैसेज विकास नेहरा के टर्मिनल पर ऑटोमेटिकली डिस्प्ले हो जाएगा। देखिए मैं विकास नेहरा के टर्मिनल पर जा रहा हूँ, देखिए hi Vikas how are you, ये मैसेज यहाँ में दिख गया। वहीं अगर हम नेहरा यूज़र के टर्मिनल में जाते हैं तो वहाँ ब्रॉडकास्ट मैसेज तो हमें दिख रहा है, लेकिन ये जो हमने बाद में मैसेज भेजा है विकास नेहरा को वो नहीं दिख रहा। तो ये मैसेज सिर्फ विकास नेहरा के लिए था और उसी को ये दिखा। चलिए अब मैं आपको एक और तरीका दिखाता हूँ।
अब आप चाहें तो यहाँ से अगर ये पी टी एस वन हटा दें तो विकास नेहरा जितने भी टर्मिनल्स में लॉगिन होगा उन सभी पर यह मैसेज डिस्प्ले होगा। तो आप यहाँ लिख दें राइट विकास नेहरा और उसके बाद आप यहाँ लिख दें हाय विकास, या कोई भी मैसेज आप लिख सकते हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब our channel, और मैंने एंटर प्रेस कर दिया। अब देखिए विकास नेहरा यूज़र के टर्मिनल पर मैसेज आ गया है, hi Vikas please subscribe our channel. तो अगर आप टर्मिनल मेंशन नहीं करते हैं तो जहां भी वो यूज़र लॉग्ड इन होगा वहां पर आपको मैसेज दिख जाएगा। चलिए, तो इस तरीके से आप ब्रॉडकास्ट मैसेज या फिर वन टू वन मैसेज भेज सकते हैं किसी भी यूज़र को। अब बात करते हैं कि अगर आपको मेल्स भेजनी हो किसी एक मशीन के अंदर एक यूज़र से दूसरे यूज़र को, तो आप कैसे भेजेंगे। तो मेल ऐसे आप डायरेक्टली नहीं भेज सकते, मेल्स को भेजने के लिए वहाँ कोई सर्विस चल रही होनी चाहिए, यानी कि कोई Mail Transfer Agent टूल आपको वहाँ इंस्टॉल करना पड़ेगा अपनी मशीन के अंदर। तो चलिए हम यहाँ सबसे पहले send mail टूल का यूज़ करने वाले हैं। तो मैं यहाँ माउंट कर लेता हूँ मेरी जो आईएसओ इमेज है एम एन टी डायरेक्टरी पर, क्योंकि हम यहाँ कुछ पैकेज यूज़ करने वाले हैं अपनी आईएसओ इमेज से। अब हम यहाँ कमांड चलाते हैं D N F install hyphen Y send mail. और send mail मैंने क्यों लिखा, क्योंकि send mail जो है वो एक Mail Transfer Agent है और इसका हम यूज़ करेंगे। एंटर प्रेस किया तो send mail का पैकेज अभी अब यहाँ इंस्टॉल हो जाएगा हमारी मशीन के अंदर। अब आप यहाँ देखेंगे कि send mail के साथ ऑटोमेटिकली प्रोक मेल का पैकेज भी इंस्टॉल हो रहा है। देखिए मैंने आपको बताया था। और ये क्या है, ये मेल डिलीवरी एजेंट है। चलिए पैकेज इंस्टॉल हो गया। अब हम यहाँ से मेल भेज सकते हैं, लेकिन मेल कब तक नहीं जाएगी, जब तक आप इस टूल की सर्विस को स्टार्ट ना करें। तो हम यहाँ से send mail की सर्विस को स्टार्ट और इनेबल कर देते हैं ताकि यहाँ से हम मेल्स भेज पाएँ एक यूज़र से दूसरे यूज़र अकाउंट को। तो system C T L enable hyphen hyphen now send mail dot service. Service start हो गई, सर्विस इनेबल भी हो चुकी है ताकि बूट टाइम पर ऑटोमेटिकली सेट हो जाए। अब हम यहाँ system C T L status command चलाकर एक बार इसका स्टेटस वेरीफाई कर लेंगे। देखिए जो सर्विस है वो अप एंड रनिंग है और इनेबल हो चुकी है। तो अब हम यहाँ से मेल्स भेज पाएंगे दूसरे यूज़र्स को बहुत ही आसानी के साथ। पहले मैं यहाँ आपको डायरेक्टली send mail कमांड के थ्रू ही मैं मेल भेजकर दिखाना चाहता हूँ। तो यहाँ मैं एक फ़ाइल बना लूँगा, टीएमपी डायरेक्टरी में एक फ़ाइल बना लेते हैं ईमेल डॉट टी एक्स टी के नाम से, रूट यूज़र के अकाउंट से कर रहे हैं काम। और यहाँ हम जो भी मेल लिखना चाहते हैं वो लिख सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ एक सब्जेक्ट लिखूंगा पहले कि ये मेल किस सब्जेक्ट से रिलेटेड है। सब्जेक्ट में मैंने लिख दिया system reboot time at ten P M I S T. उसके बाद जो बॉडी है आपकी मेल की वो आपको मेंशन करनी है इसमें मैसेज में। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ hi Vikas, This system will reboot at 10 P M I S T, please save your work before time, thanks admin. उसके बाद मैंने इस फाइल को सेव कर लिया। अब मैं एक बार वेरीफाई करता हूँ कि जो चेंजेस मैंने इस फाइल में किए वो सेव हुए हैं या नहीं। बिल्कुल आप देख पाएंगे कि फाइल में जो है पूरा डेटा मौजूद है, यानी कि एक फाइल आपने क्रिएट कर ली है जिसका आप यूज़ करेंगे mail को भेजने के लिए। अब हम यहाँ से किस यूज़र को mail भेजना चाहते हैं वो हमें डिसाइड करना होगा, यानी कि हम कैसे mail भेजेंगे। हम यहाँ से mail को भेजने के लिए यूज़ करेंगे send mail कमांड का। send mail के बाद हम लिखेंगे यूज़र का नाम, यानी कि विकास नेहरा। मैं विकास नेहरा यूज़र को mail भेजना चाहता हूँ। उसके बाद लिखूंगा लोकल होस्ट, क्योंकि सेम मशीन के अंदर ही हमें mail भेजनी है तो मैं यहाँ लोकल होस्ट लिख देता हूँ। अब mail में क्या लिखना है, उसका सब्जेक्ट क्या है, उसकी बॉडी क्या है, वो सब मैं पहले ही लिख चुका हूँ। कहाँ, टीएमपी डायरेक्टरी के अंदर email dot T X T file में। तो मैं यहाँ लेस देन साइन लगाऊंगा, मतलब आप mail का जो डेटा है वो उठाइए कहाँ से, इस फाइल से, और मैं यहाँ से सीधे एंटर प्रेस कर दूंगा। जैसे ही मैंने एंटर प्रेस किया, अब ये mail जो है विकास नेहरा यूज़र को चली गई होगी। अब विकास नेहरा यूज़र इस mail को चेक करके देख सकता है। mail को चेक करने के लिए विकास नेहरा यूज़र को कहाँ जाना होगा, तो पहले विकास नेहरा यूज़र के अकाउंट में चलते हैं। उसको जाना होगा वेयर के अंदर, स्पूल के अंदर mail नाम की डायरेक्टरी में, और यहाँ अगर वो लॉन्ग लिस्ट करता है कंटेंट्स को तो देखिए यहाँ जितनी भी मेल्स होंगी हर यूज़र के लिए एक mail की फाइल यहाँ दिखेगी। विकास नेहरा के लिए एक यहाँ फाइल मौजूद है। अब इस फाइल को ओपन करके विकास नेहरा रीड कर सकता है। चलिए mail की फाइल हमने ओपन कर ली। तो hi Vikas, this system will be rebooted at 10 P M I S T, please save your work before time, thanks admin. तो ये mail विकास नेहरा ने पढ़ ली, यानी कि mail जो है सक्सेसफुली डिलीवर हुई है विकास नेहरा यूज़र को। तो एक तरीका तो यह है कि आप यहाँ से सिंपली जो है वेयर के अंदर, स्पूल के अंदर mail नाम की डायरेक्टरी में चले जाएं और आपके जो नाम की फाइल है उसको आप ओपन करके देख लें। दूसरा तरीका क्या होता है कि आप यहाँ सीधे mail कमांड चला दें। अब mail कमांड काम नहीं करेगी। mail कमांड जो है वो काम करती है कब, जब mail एक्स का पैकेज इंस्टॉल हो RHEL 8 या CentOS 8 मशीन में। RHEL 9 मशीन में पैकेज का नाम है एस हाइफन नेल, तो वो एक अलग पैकेज है, तो उसका भी मैं अभी आपको यूज़ करके दिखाऊंगा। तो अभी मैंने आपको बताया कि आप mail कैसे रीड करेंगे। अभी तक जो मैंने आपको तरीका बताया वो है क्या कि आप वेयर के अंदर, स्पूल के अंदर mail नाम की डायरेक्टरी है उसमें जाएं और अपने नाम की जो फाइल है उसको ओपन करके देख लें, आपको mail दिख जाएगी। चलिए वापस आ जाते हैं, अब <clears throat> आगे चलते हैं। अब एक और दूसरा तरीका मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले हम एक बार mail लॉग्स के थ्रू भी चेक करके देख सकते हैं अगर हम देखना चाहते हैं। तो यहाँ से रूट यूज़र के अकाउंट से हम वेयर के अंदर लॉग के अंदर mail लॉग नाम की फाइल है, उसकी लास्ट की 20 लाइनें देख लेते हैं कि इसमें क्या चल रहा है। तो देखिए हमें यहाँ mail के लॉग्स दिख जाएंगे। mail सेंड हुई थी, accepted for the delivery, accept हो गई और mail जो है विकास नेहरा यूज़र के पास पहुँच चुकी है। तो यहाँ हम लॉग्स में भी इस चीज़ को देख के वेरीफाई कर सकते हैं कि mail गई या नहीं गई, या रिसीव हुई या नहीं हुई। वहीं अगर आप थोड़ी बहुत डिटेल्स अगर कैप्चर करना चाहते हैं तो वेयर लॉग मैसेजेस में भी थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी इससे रिलेटेड। तो यहाँ भी आप इसको देख पाएंगे। देखिए send mail की सर्विस स्टार्ट हुई थी, स्टॉप हुई थी, Mail Transfer Agent जो है वो स्टार्ट हुआ है। तो यहाँ से आपको थोड़ी बहुत जानकारी मिलेगी, लेकिन mail के पूरे लॉग देखने के लिए आपको वेयर के अंदर, लॉग के अंदर mail लॉग वाली फाइल को ही रीड करना है। वेयर लॉग मैसेजेस को आप नहीं चेक करेंगे जनरली, उसमें इतनी इन्फॉर्मेशन आपको कैप्चर नहीं करने को मिलेगी। अब दूसरा तरीका और है mail भेजने का। ये एक तरीका था कि आपने फाइल का यूज़ कर लिया mail भेजने के लिए। एक और तरीका है, आप एको कमांड का यूज़ करके भी mail भेज सकते हैं। वो कैसे भेजेंगे, चलिए वो भी दिखा देता हूँ। तो मैं यहाँ से लिखता हूँ एको, और जो भी मैसेज है उसको मैं डबल कोट्स में मेंशन कर दूंगा। मैं लिख रहा हूँ लीविंग नाउ, फिर पाइप साइन लगाऊंगा, फिल्टर का यूज़ करूंगा और यहाँ फिर मैं send mail कमांड लिखूंगा और किस यूज़र को मैं mail भेजना चाह रहा हूँ उसका मेल एड्रेस या उसका यूज़र नेम। लोकल मशीन है तो आप सिंपली यूज़र नेम भी मेंशन कर सकते हैं या फिर आप पूरा उसका जो है एड्रेस वो मेंशन कर सकते हैं। तो एको लिविंग नाउ मैं लिख रहा हूँ, लिविंग नाउ जो है वो मैसेज है या mail है। send mail का यूज़ कर रहा हूँ, किसको भेज रहा हूँ, विकास नेहरा को। चलिए mail भेज दी। अब हम चलते हैं विकास नेहरा के अकाउंट में और दोबारा से कहाँ चलते हैं, वेयर के अंदर, स्पूल के अंदर, mail के अंदर और कैट विकास नेहरा करते हैं। देखिए लीविंग नाउ वाली mail इसको मिल चुकी है, लेकिन इसमें कोई सब्जेक्ट वगैरह नहीं है, सिंपली ये उसी तरीके से है जैसे हमने लिखी थी, तो हमें ये mail यहाँ मिल चुकी है। तो आप चाहें तो एको कमांड का यूज़ करके भी mail कंपोज कर सकते हैं, उसको सेंड कर सकते हैं। अब एक और तरीका है जिसमें हम mail कमांड का यूज़ करते हुए mail ट्रांसफ़र करते हैं या फिर mail कंपोज करके भेजते हैं। तो चलिए मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। तो रूट यूज़र के अकाउंट से मैं एक कमांड लिखता हूँ mail hyphen S. Hyphen S का मतलब होता है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट में मैं लिखता हूँ टेस्ट सब्जेक्ट। किसको मैं भेज रहा हूँ, विकास नेहरा यूज़र को। और mail की बॉडी क्या है, मैं खाली mail भेजना चाहता हूँ एम्प्टी, तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ less than slash dev slash null. और डेव नल आपको मालूम है, इसको रीड नहीं किया जा सकता, तो इसमें कोई कंटेंट ये कैप्चर नहीं करेगा जो कि ये भेज पाए mail के अंदर। लेकिन अब ये mail कमांड जो है तभी काम करेगी जब mail कमांड का पैकेज इंस्टॉल होगा। तो जैसे ही मैं एंटर मारूंगा देखिए बोलेगा पैकेज नॉट इंस्टॉल्ड। अब यहाँ mail कमांड का पैकेज जो है वो एस नेल है। मैं मुझे काफ़ी आर एन डी करने के बाद पता चला कि RHEL 9 में ये पैकेज जो है वो एस नेल के नाम से है, जबकि CentOS 8 में या RHEL 8 में इस पैकेज का नाम होता है mail एक्स। तो ये पैकेज आपको यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। चलिए मैंने पैकेज को इंस्टॉल करने के लिए हाइफन वाई दबा दिया है। डिपेंडेंसीज रिजॉल्व नहीं हो रही हैं, कोई बात नहीं, मैनुअली कर लेते हैं। D N F install hyphen Y smail. देखिए एसनेल का पैकेज जो है वो इंस्टॉल हो चुका है। अब हम यहाँ से mail भेजते हैं।
mail हाइफन एस, फिर जो सब्जेक्ट है वो मेंशन कर दिया डबल कोट्स में, और किस यूज़र को भेज रहे हैं उसका नाम, और स्लैश डेव स्लैश नल। देखिए बोल रहा है नो बॉडी, बॉडी है ही नहीं क्योंकि हमने यहाँ स्लैश डेव स्लैश नल का यूज़ किया था। बोल रहा है हो, होप इट्स ओके। तो अब हम आ जाते हैं दोबारा इधर विकास नेहरा यूज़र के टर्मिनल पर और वेरीफाई करते हैं। तो मैं कैट विकास नेहरा करूँगा। देखिए ये खाली मेल इसको मिली है और इसमें कोई भी मैसेज नहीं था, और यहाँ टेस्ट सब्जेक्ट वही सब्जेक्ट है जो हमने मेंशन किया था, मतलब मेल यहाँ रिसीव हुई है। अब मैंने आपको जो दूसरा तरीका बताया था मेल चेक करने का, आप मेल कमांड चला सकते हैं। अब मेल कमांड काम करेगी क्योंकि एसनेल वाला पैकेज जो है आपने इंस्टॉल कर दिया है अपने सिस्टम के अंदर। अब आप देखिए इसमें आपको तीन मेल दिखा रहा है, नंबर वन, नंबर टू और नंबर थ्री, तीनों जो है रूट यूज़र से आई हैं। अब कौन सी मेल आप पढ़ना चाहते हैं, सपोज कीजिए मैं फर्स्ट मेल पढ़ना चाहता हूँ सिस्टम रिबूट वाली जो है, तो मैं यहाँ वन प्रेस करूँगा और एंटर प्रेस करूँगा तो फर्स्ट वाली मेल ओपन हो जाएगी। देखिए hi Vikas, this system will reboot at ten P M I S T. तो इस तरीके से बिल्कुल परफेक्टली काम कर रहा है हमारा जो Mail Server है, और हम यहाँ से मेल्स भेज पा रहे हैं दूसरे यूज़र्स के पास और उसको रिसीव भी कर पा रहे हैं। तो वेयर के अंदर, स्पूल के अंदर, मेल के अंदर जो है मेल बॉक्स होता है हर यूज़र का, वहाँ पे फाइल्स की फॉर्म में आप मेल्स को पढ़ सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपको अटैचमेंट की फॉर्म में मेल को भेजना हो, मतलब आप चाहते हैं कि मेल के साथ अटैचमेंट भी आप ऐड कर दें, तो वो आप कैसे करेंगे। तो एक फाइल बना लेते हैं टीएमपी डायरेक्टरी के अंदर, उसके अंदर कैलेंडर डाल देते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ टीएमपी के अंदर एक फाइल बना ली है कैल डॉट टी एक्स टी के नाम से, और इस फाइल के अंदर मैंने दिसंबर 2022 का कैलेंडर डाल दिया है। अब मैं ये जो कैलेंडर वाली फाइल है इसको एज अ अटैचमेंट सेंड करने वाला हूँ, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान से देखिएगा। और मेल की बॉडी भी मैं क्रिएट कर लेता हूँ, तो एक फाइल और बना लेता हूँ टीएमपी के अंदर मेल डॉट टी एक्स टी के नाम से, और इस फाइल के अंदर जो भी मैं लिखना चाहता हूँ मेल में वो मेंशन कर दूंगा। तो वो पूरा टेक्स्ट मैं इसमें लिख देता हूँ। मैं लिख रहा हूँ hi please find the attached file for the calendar for December 2022, और मैं इस फाइल को सेव कर देता हूँ। अब टीएमपी के अंदर मेल डॉट टी एक्स टी वाली जो फाइल है वो बॉडी ऑफ मेल है, और जो कैल डॉट टी एक्स टी वाली फाइल है वो अटैचमेंट है। अब इन दोनों को इस बॉडी के अंदर जो भी लिखा था, मतलब जो बॉडी ऑफ मेल थी यानी कि जो टेक्स्ट था, उसके साथ मैं अटैचमेंट भी भेजूंगा। तो मेल को अटैचमेंट के साथ भेजने के लिए हम यहाँ मेल हाइफन ए कमांड का यूज़ करेंगे। मेल हाइफन ए मतलब मेल के साथ अटैचमेंट ऐड करना है। अटैचमेंट कहाँ है? टीएमपी के अंदर टेस्ट कैल डॉट टी एक्स टी के नाम से, तो उसका पाथ मेंशन करेंगे फाइल का। फिर हाइफन एस लगाएंगे क्योंकि हमें यहाँ सब्जेक्ट भी डिफाइन करना है, तो चलिए सब्जेक्ट भी डिफाइन कर देते हैं हाइफन एस लगाकर। उसके बाद डबल कोट्स में जो भी सब्जेक्ट है वो हम यहाँ मेंशन किए देते हैं। तो इसमें मैं लिख देता हूँ दिसंबर कैलेंडर, उसके बाद आप वो मेल कौन से यूज़र को भेजना चाहते हैं, तो मैं यहाँ ये मेल जो है नेहरा यूज़र को भेजना चाहता हूँ, Nehra at the rate local host. और उसके बाद जो मेल की बॉडी है, मतलब इसके अंदर क्या लिखना है वो मैं उठाना चाहता हूँ कौन सी फाइल से, टीएमपी के अंदर जो मैंने फाइल क्रिएट की थी mail डॉट टी एक्स टी के नाम से, उस फाइल से। एंटर प्रेस कर दिया, मेल चली गई। अब हम यहाँ नेहरा वाले यूज़र के अकाउंट में चलते हैं और मैं यहाँ मेल कमांड चलाता हूँ। देखिए एक ही मेल है जो इसके पास आई है रूट यूज़र से। वन प्रेस करते हैं, एंटर प्रेस किया तो देखिए hi please find the attached file. Attached file है इस मेल के साथ, हमें जो टेक्स्ट था जो हमने मेंशन किया था बॉडी में वो दिख रहा है और अटैचमेंट भी दिख रहा है कैल डॉट टी एक्स टी। तो हम यहाँ से अटैचमेंट को भी देख पा रहे हैं। और देखिए जैसे मैंने एंटर प्रेस किया तो इसने अटैचमेंट में क्या है वो भी शो कर दिया। तो इस तरीके से आप मेल को अटैचमेंट के साथ भी सेंड कर सकते हैं linux मशीन के अंदर अगर आप टर्मिनल का यूज़ करें। तो ज़रूरी नहीं है कि आप वेब ब्राउज़र से ही मेल भेजें, आप टर्मिनल से भी मेल भेज सकते हैं। बहुत लोगों को ये चीज़ नहीं पता रही होगी, आई होप. अब कितने लोग ऐसे हैं जिनको पता थी, कमेंट करके बताइएगा, और कितने लोग ऐसे हैं जिन्हें नहीं पता थी तो कमेंट करके मुझे बताइएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आप सही से अपना फीडबैक देंगे तो। आप चाहें तो एको कमांड का यूज़ करके भी मेल भेज सकते हैं। चलिए मेल भेज देते हैं एको कमांड से भी। विकास नेहरा यूज़र से एक मेल भेजते हैं या नेहरा यूज़र से भेजते हैं विकास नेहरा यूज़र को। चलिए तो हम यहाँ लिखते हैं echo Nehra classes are awesome, echo command का यूज़ कर रहे हैं, फिर फिल्टर लगाया मेल हाइफन एस और सब्जेक्ट मेंशन किया Nehra Classes आर ऑसम, और उसके बाद किसको भेजना है, Vikas Nehra at the rate local host, Vikas Nehra user को भेजना है तो उसका यूज़र नेम और होस्ट नेम मेंशन कर देते हैं। एंटर प्रेस किया तो नेहरा यूज़र से मेल चली गई है विकास नेहरा यूज़र के पास। अब चलते हैं विकास नेहरा यूज़र के अकाउंट में, आ गए विकास नेहरा यूज़र के अकाउंट में। देखिए विकास नेहरा यूज़र के अकाउंट में ऑलरेडी दिखा रहा है कि you have a new mail in var spool mail Vikas Nehra. तो या तो आप कैट कमांड का यूज़ करके सीधे इसको ओपन कर लीजिए, Nehra classes are awesome, Nehra classes तो ऑसम है ही, या फिर आप मेल कमांड से इसको देख लीजिए। तो यहाँ जो मेल आई है, चौथी वाली जो मेल है वो नेहरा यूज़र से आई है, तो फोर प्रेस करके एंटर प्रेस करेंगे, देखिए Nehra Classes आर ऑसम। तो Nehra Classes तो ऑसम आपको दिखेंगी ही अगर आप सही से सीखते रहेंगे, Nehra Classes ऑसम है ही। तो इस तरीके से आप एको कमांड से भी मेल भेज सकते हैं, और आप ज़रूरी नहीं है रूट यूज़र का ही अकाउंट यूज़ करें, आप किसी भी यूज़र से किसी भी यूज़र को मशीन में आसानी से मेल्स भेज सकते हैं।
अब एक और चीज़ है, अगर आप ये देखना चाहते हैं कि जब आपने मेल भेजा तो मेल को भेजने पे क्या हुआ बैकग्राउंड में, कौन-कौन से प्रोसेसेस रन हुए, क्या-क्या एक्टिविटी हुई, अगर वो सारी आप देखना चाहते हैं तो आपको कुछ नहीं करना। आपने जो ये कमांड चलाई थी उस कमांड में बस एक चेंज करना है आपको। आपको यहाँ मेल के बाद हाइफन वी लगाना है वर्बोज करने के लिए, वर्बोसिटी के लिए। तो मेल हाइफन वी और उसके बाद आप हाइफन एस लगाएं सब्जेक्ट के लिए। जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए आपको पूरा दिखेगा बैकग्राउंड में क्या हुआ जब ये मेल भेजा गया। तो ये जनरली हम यूज़ करते हैं जब हम पहली दूसरी बार कॉन्फ़िगरेशन करते हैं और उसके बाद चेक करते हैं डिटेल्स को कि मेल जा रही है नहीं जा रही, कहीं इशू है या नहीं। तो ये पूरी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कराएगा, कौन से पोर्ट का यूज़ हुआ, कहाँ क्या हुआ, और मेल धड़ाधड़ जारी है। अब आप बोलेंगे कि मैंने फायरवॉल में तो रूल ऐड किया ही नहीं, मैं तो मेल्स भेजे जा रहा हूँ धड़ाधड़। तो ये जो मेल्स हैं, यहाँ आपने एक चीज़ गौर की होगी कि यहाँ ये इंटरनल कम्युनिकेशन हो रहा है कि सर्वर के अंदर हम मेल भेज रहे हैं, सर्वर से बाहर नहीं भेज रहे। तो यहाँ इसलिए फायरवॉल का रूल लगाने की ज़रूरत नहीं थी। दूसरा कि ये जो मेल्स हम भेज रहे हैं एक यूज़र से दूसरे यूज़र को, क्योंकि वो विद इन दी सर्वर हैं, तो उसमें एक्सटर्नल पोर्ट तो कोई यूज़ हो नहीं रहा, तो फायरवॉल का तो रूल ही ख़त्म, रोल ही ख़त्म हो जाता है। और यहाँ हम जब मेल्स भेजेंगे एक यूज़र अकाउंट से दूसरे यूज़र अकाउंट को, तो यहाँ हम सिर्फ SMTP यूज़ कर रहे हैं, Simple Mail Transfer Protocol. मतलब आप कह सकते हैं यानी कि SMTP में भी सिर्फ MTA यूज़ कर रहे हैं, Mail Transfer Agent. यहाँ हम कोई पोप या IMAP यूज़ नहीं कर रहे मेल को रिसीव करने के लिए, डायरेक्टली वो मेल चली गई बस। हमने ऐसा नहीं उस यूज़र से दोबारा मेल रिसीव की हो। इधर से विकास नेहरा ने भेजी रूट को, तो MTA use हुआ, यानी कि send mail का यूज़ हुआ, सिर्फ मेल ट्रांसफर हुई SMTP के थ्रू। और उधर से उस यूज़र ने अगर विकास नेहरा को लिखना है तो वो खुद भेजेगा, वो उस मेल को पुश करेगा। हम उससे मेल खींच नहीं रहे हैं, हम उससे बोल नहीं रहे हैं। वो हम तब करेंगे जब मेल कहीं और होगी, तब हमें उसको वहाँ से फेच करना होगा, तब उस प्रोटोकॉल का यूज़ होगा। तो ये आपको आई होप समझ में आया होगा। तो send mail इसी तरीके से काम करता है। और जो send mail का पोर्ट है वो बाय डिफ़ॉल्ट होता है पच्चीस, ट्वेंटी फाइव। तो अगर हम एक्सटर्नली इसका यूज़ करना चाहते हैं तो वहाँ हम फिर फायरवॉल के रूल वगैरह के बारे में बाद में देखेंगे कि ऐड करना है कि नहीं करना, अभी हम नहीं कर रहे हैं। चलिए वापस आते हैं। एक चीज़ और है, you can also use journal C T L command to see the mail activity for the send mail service. आप किसी भी सर्विस की जो है मेल जो सर्विस है उसकी एक्टिविटी अगर देखना चाहते हैं तो आप जर्नल सी टी एल कमांड चला सकते हैं। Journal C T L hyphen U और mail service send mail dot service hyphen X आप लगा दें तो यहाँ आपको देखिए इसकी एक्टिविटी दिख जाएगी। इसमें आप पूरी डिटेल्स देख सकते हैं। ये सब कुछ मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपको इस सब का पता होना चाहिए। ट्रबल शूटिंग में इन सारी कमांड्स का बहुत बड़ा रोल होता है, आपको पता चलता है कि कहाँ पे प्रॉब्लम है। मैं पिछले दो वीक से ट्राई कर रहा था रिगरसली, कर तो मैं बहुत पहले भी रहा था। मैं चाह रहा था कि मैं यहाँ से जी मेल या किसी दूसरे डोमेन पर मेल भेज पाऊँ, लेकिन मेल ट्रांसफ़र तो हो रही थी यहाँ से, वहाँ रिसीव नहीं हो रही थी क्योंकि वहाँ का जो मेल डिलीवरी एजेंट था वो उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा था, वो उसको फिल्टर करके रिजेक्ट मार रहा था।
मैंने पहले चेक किया सर्वर कॉन्फ़िगरेशन करेक्ट है या नहीं, बिल्कुल जब मैंने इंश्योर कर लिया कि हमारे सर्वर में कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर मुझे पता चला रीज़न। फिर मैंने रीज़न फाइंड करने की कोशिश की कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो फिर मुझे जो पता चला तो उसमें क्या है, जीमेल ने अपनी सिक्योरिटी और ज़्यादा एनहांस की है, तो उसमें हमें कुछ चेंजेस करने पड़े अकॉर्डिंगली। उसके बाद उसने उन मेल्स को रिसीव करना शुरू किया, तो वो अब हम करके दिखाएंगे। मैं अब यहाँ से रिले मेल का कॉन्फ़िगरेशन आपको करके दिखाऊंगा। आप अपने linux टर्मिनल से, वर्चुअल मशीन के टर्मिनल से डायरेक्टली अपने जीमेल अकाउंट का यूज़ करते हुए एन नंबर ऑफ मेल्स भेज सकते हैं किसी भी दूसरे यूज़र को दूसरे डोमेन पर। तो इसके लिए आप रिले मेल का कॉन्फ़िगरेशन यहाँ यूज़ करेंगे। उसके लिए मैं दूसरी मशीन यहाँ यूज़ करने वाला हूँ। तो मैं ये जो मेरी मशीन है इसको कर देता हूँ पावर ऑफ। मैं CentOS वाली मशीन यहाँ ऑन करूँगा और उसी मशीन का यूज़ करेंगे हम रिले मेल के कॉन्फ़िगरेशन के लिए। Session में अंत तक बने रहिएगा, Session बहुत ही ज़बरदस्त है, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। मैं जो मेरी CentOS 8 वाली मशीन है उसको स्टार्ट कर रहा हूँ। हालांकि हम चाहते तो इसको RHEL 9 पर भी कर सकते थे, उस पर भी ये काम कर रहा है। मैंने परफेक्टली इसको चेक किया हुआ है, बिल्कुल परफेक्ट है। आप चाहें तो इसको CentOS पे यूज़ कीजिए, रेड हैट पे कीजिए, मतलब किसी भी फेडोरा बेस्ड डिस्ट्रीब्यूशन पे आप इसको यूज़ कर सकते हैं, चाहे वो 7 हो, 8 हो या 9 हो, सब पे ये काम करता है। तो ये जो मेथड आपको मैं बता रहा हूँ, बस आपको एक ही ध्यान रखना है कि जो मेल कमांड है उसका पैकेज डिफरेंट है दोनों के अंदर। CentOS के जो 8 है या RHEL 8 है उसमें उसका नाम है मेलेक्स, और RHEL 9 में या एल्मा linux 9 वगैरह में इसका नाम है एस हाइफन नेल। तो ये चीज़ है जो डिफरेंट है, बाकी पूरा मेथड बिल्कुल सब कुछ सारी चीज़ें सेम है। और मैं गारंटी से कह सकता हूँ कि इस तरह का Session आपको YouTube या कहीं नहीं मिलेगा इंटरनेट पर, क्योंकि मैंने इसको सब कुछ टेस्ट करके चेक करके तब बनाया है, तब मैं इसको आपके लिए लेकर आया हूँ। चलिए, तो मैं यहाँ से अपनी मशीन में लॉगिन करने जा रहा हूँ। मशीन का जो आईपी एड्रेस है वो है 18। मैंने लॉगिन कर लिया है अपनी मशीन में। Cat E T C Red Hat release में दिखा देता हूँ। CentOS स्ट्रीम 8 वाली मशीन में यहाँ से यूज़ कर रहा हूँ। अब हम यहाँ <clears throat> क्या करने वाले हैं, यहाँ हम send mail का कॉन्फ़िगरेशन करेंगे मेल्स को भेजने के लिए और उसको जीमेल को यूज़ करेंगे एज ए रिले मेल। तो यहाँ हमें सबसे पहले क्या करना होगा, हमें जीमेल अकाउंट में जाना होगा और वहाँ हमें SMTP के लिए एक स्टैटिक पासवर्ड जनरेट करना होगा। तो वो कैसे करेंगे वो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ, एक मिनट का टाइम दीजिएगा, पहले मैं ओपन कर लूँ अपना अकाउंट। चलिए मैं यहाँ से स्क्रीन चेंज करता हूँ। तो मैंने लॉगिन कर लिया है अपने जीमेल अकाउंट में। पहले आपको पासवर्ड देना होगा और आप यहाँ सिक्योरिटी सेक्शन में चले जाएंगे डायरेक्टली। मैं एक बार दोबारा दिखा देता हूँ। आप अपने अकाउंट के सिक्योरिटी सेक्शन में चले जाएं और सिक्योरिटी सेक्शन में यहाँ आपको लेस सिक्योर ऐप्स का ऑप्शन पहले देखने को मिला करता था, उसको गूगल ने हटा दिया है। तो वही रीज़न है कि हम यहाँ से मेल भेज नहीं पा रहे। तो आपको मेक श्योर करना है कि यहाँ सिक्योरिटी सेक्शन में आपका जो टू वे वेरिफिकेशन है वो ऑन होना चाहिए, यानी कि आपको यहाँ फ़ोन नंबर अटैच करना है और उस पर ओटीपी आ जाए अगर आप अपने जीमेल अकाउंट में लॉगिन करना चाहें तो। तो टू वे वेरिफिकेशन आपको पहले ऑन कर लेना है, जो मैंने पहले से किया हुआ है। अब टू वे वेरिफिकेशन कैसे ऑन करना है वो आप सभी को पता है, वो मैं नहीं करके दिखाऊंगा। और यहाँ एक आपको ऑप्शन देखने को मिलता है ऐप पासवर्ड्स, इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ आपको एक ऐप का पासवर्ड जनरेट करना है। तो आप यहाँ सेलेक्ट ऐप वाले ड्रॉप डाउन वाले बटन पे क्लिक करें, अदर वाले ऑप्शन को चूज करें और यहाँ आप लिख दें SMTP और आप जनरेट पर क्लिक कर दें। तो यहाँ मैंने यही काम किया था, यहाँ इधर मैंने चूज़ किया था अदर, यहाँ मैंने SMTP लिख के और जनरेट पर क्लिक किया था, तो ये SMTP का पासवर्ड मैंने यहाँ से जनरेट कर लिया है। उस पासवर्ड को आपको कॉपी कर लेना है और एक फाइल में सेव कर लेना है। तो ये काम है जो आपको करना है अपने गूगल अकाउंट पर। चलिए उसके बाद <clears throat> वापस आ जाते हैं Linux टर्मिनल के अंदर। <clears throat> ये मैंडेटरी है तभी मेल जाएगी, उसके बिना नहीं भेज पाएंगे आप मेल को। अब आपकी जो मशीन है उसमें आप लॉगिन कर लें रूट यूज़र के अकाउंट से और सबसे पहले इसमें स्टैटिक होस्ट नेम आप सेट कर लें। तो मैं host name C T L set hyphen host name command चला देता हूँ। यहाँ जो होस्ट नेम है वो मेंशन करता हूँ send mail dot Nehra classes dot local. उसके बाद हम लॉग आउट करके दोबारा लॉगिन कर लेते हैं ताकि जो होस्ट नेम है वो हमें यहाँ शेल प्रॉम्प्ट में दिखना भी शुरू हो जाए। <clears throat> देखिए अब आपको यहाँ जो स्टैटिक होस्ट नेम है वो दिख भी रहा होगा। अब हम नेक्स्ट स्टेप में मेक श्योर करेंगे कि जो रेपोजिटरीज हैं वो प्रॉपरली कॉन्फ़िगर्ड हैं। तो D N F repo list all command हम चला देंगे। आप देख पाएंगे कि जो रेपोजिटरीज हैं ऑलरेडी कॉन्फ़िगर्ड हैं। तो एक तो आपको अगर रेपोजिटरीज कॉन्फ़िगर ना हो तो पहले आपको लोकल हम रेपोजिटरी कॉन्फ़िगर करनी है, या फिर आपके पास जो है सब्सक्रिप्शन होना चाहिए, या फिर आप जो है अल्मा linux या CentOS यूज़ कर लें। उसके बाद आपको मेक श्योर करना है कि जो पोस्ट फिक्स है उसकी ना तो कोई सर्विस चल रही हो और ना ही उसका पैकेज इंस्टॉल हो। तो आप यहाँ system C T L disable hyphen hyphen now postfix command चलाकर मेक श्योर कर लें कि पोस्ट फिक्स नाम की कोई सर्विस नहीं है और उसका कोई पैकेज यहाँ मशीन में इंस्टॉल नहीं है। अदरवाइज अदरवाइज क्लैशिंग हो जाती है, क्योंकि send mail और पोस्ट फिक्स जो है दोनों Mail Transfer Agents हैं। उसके बाद हम वेरीफाई करते हैं कि क्या send mail का पैकेज हमारी मशीन में इंस्टॉल है। तो R P M hyphen Q A grep send mail करते हैं। जी नहीं, send mail का भी पैकेज कोई इंस्टॉल नहीं है। अब हम यहाँ से कुछ पैकेजेस को इंस्टॉल करने वाले हैं, वो मैं आपको दिखा देता हूँ कौन कौन से पैकेज हमें इंस्टॉल करने होंगे। हमें यहाँ प्रोकमेल, हालांकि वो send mail के साथ ही हो जाएगा, मेल एक्स क्योंकि हम CentOS 8 या RHEL 8 यूज़ कर रहे हैं, send mail, send mail hyphen C F, मेक, और अगर हम RHEL 9 या CentOS 9 यूज़ कर रहे हैं तो हमें एस नेल यूज़ करना है मेल एक्स की जगह। ये मैंने सिर्फ आपको याद दिलाने के लिए हैश कर दिया है, मतलब इसको कमेंट आउट कर दिया है। तो हमें यहाँ जो पैकेज इंस्टॉल करने हैं वो है प्रोक मेल। प्रोक मेल का आपको पता है फिल्टर करने के लिए यूज़ होता है, मेल एक्स मेल कमांड के लिए, send mail जिसकी वजह से हम मेल्स भेज पाएंगे, और send mail hyphen C F ताकि हम जो है कॉन्फ़िगरेशन फाइल के अंदर चेंजेस कर पाएँ, उन फाइल्स को अपडेट कर पाएँ। तो ये सारे पैकेज हमें यूज़ करने हैं। मेक कमांड क्योंकि हम यहाँ जो है कंपाइलेशन करने के लिए भी मेक कमांड की ज़रूरत होती है, तो ये सारे पैकेज हम यहाँ से इंस्टॉल कर लेंगे। एंटर प्रेस कर दिया, थोड़ी देर लगेगी, ऑनलाइन रिपोजिटरी से पैकेज यहाँ हमारी मशीन के अंदर इंस्टॉल होना शुरू होंगे, तो थोड़ा सा हमें यहाँ इंतजार करना होगा। जो प्रोसीजर है वो बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, आसान सा प्रोसीजर है, छोटा सा है, और मैं आपको मेल्स यहाँ से भेज करके भी दिखाऊंगा। अभी आप दो मिनट का इंतज़ार कीजिएगा, एक बार कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट हो जाए फिर आप धड़ाधड़ मेल भेज सकते हैं, कोई लिमिटेशन नहीं है। लेकिन स्पैमिंग मत कीजिएगा, किसी भी शक्ति का आपको गलत प्रयोग नहीं करना चाहिए। जो भी मैं कुछ सिखा रहा हूँ वो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है। There is nothing to do with the spamming और द इलीगल एक्टिविटीज़। तो आपको सही प्रयोग करना है अपनी शक्ति का। हालांकि मुझे और भी बहुत सारी चीज़ें पता है, मैं यहाँ नहीं दिखाना चाहता यूट्यूब पर क्योंकि एथिकल हैकिंग के ट्यूटोरियल्स की वजह से मुझे ऑलरेडी दो स्ट्राइक पड़ चुके हैं पहले भी। अब M4 का पैकेज इसमें साथ में इंस्टॉल हुआ है। अब M4 क्या है? M4 एक प्रोसेसर है जिसको कि यूज़ किया जाता है यूनिक, UNIX वाली मशीन्स के अंदर, तो इसका भी हम यूज़ करेंगे। M4 command हम चलाएंगे, आप देखिएगा थोड़ा सा समय इसमें लगेगा, मुश्किल से एक से दो मिनट का समय लगता है इन सारे पैकेजेस को इंस्टॉल होने में। संजय यादव जी कह रहे हैं RHEL 7 से स्टार्ट करो। भाई साहब RHEL 7 outdate होने वाला है दोस्त। जब हम 9 पे सिखा रहे हैं तो क्यों नहीं आप 9 पे सीखिए। तो कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट हो चुका है, सॉरी इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। अब हम आगे चलते हैं। अब हम यहाँ से मूव करेंगे ETC directory के अंदर मेल डायरेक्टरी में। तो यहाँ इस लोकेशन में अगर आप लॉन्ग लिस्ट करते हैं कंटेंट्स को तो आपको बहुत सारी फाइल्स और डायरेक्टरीज देखने को मिलती हैं। ये सारी जो फाइल्स हैं ये send mail की फाइल्स हैं, इन्हीं का यूज़ किया जाता है मेल्स को ट्रांसफ़र करने के लिए। तो यहाँ आपको देखिए मेक के नाम से भी एक डायरेक्टरी दिख रही है, मेक फाइल के नाम से भी एक फाइल है। तो यहाँ आपको एक send mail dot C F नाम की फाइल दिख रही है और एक send mail dot M C नाम की फाइल दिख रही है। शायद मेरे पीछे छिप गया होगा, थोड़ा मैं फ़ॉन्ट छोटा कर देता हूँ। देखिए send mail dot C F और send mail dot M C. Send mail dot M C है जो फाइल है, इसके अंदर हम डायरेक्टली चेंजेस कर सकते हैं और इसकी हेल्प से ही हमें अपडेट करना होता है send mail dot C F को। हम कभी भी send mail dot C F को डायरेक्टली एडिट नहीं करते हैं, जो कि इसकी मेन कॉन्फ़िगरेशन फाइल है send mail की।
तो पहले हमें जो जो भी चेंजेस करने हैं वो send mail dot M C के अंदर करेंगे और वहाँ से उन चेंजेस को हम प्रोसेस करेंगे एम फोर प्रोसेसर का यूज़ करते हुए, एम फोर कमांड का यूज़ करते हुए, और उन चेंजेस को हम इंप्लीमेंट करते हैं send mail dot C F file के अंदर। तो ये चीज़ आपको पहले पता होना ज़रूरी है। अब यहाँ हम क्या करने वाले हैं, हम यहाँ एक फ़ाइल क्रिएट कर लेंगे ऑथ इन्फो के नाम से। ऑथेंटिकेशन इंफॉर्मेशन हम उस फाइल के अंदर डालेंगे। तो हम यहाँ उसका नाम दे रहे हैं auth info, we I editor का यूज़ कर रहे हैं, इंसर्ट मोड में चले जाते हैं। अब इस फाइल के अंदर हमें क्या क्या लिखना है, तो इस फाइल के अंदर हम पहले लिखेंगे ऑथ इन्फो, और ऑथ का ए कैपिटल, इन्फो का आई कैपिटल हमें रखना है, कॉलन लगाना है। उसके बाद हम SMTP का यूज़ कर रहे हैं और जीमेल का सर्वर यूज़ कर रहे हैं, यानी कि जीमेल का SMTP सर्वर हम यूज़ करेंगे मेल्स को भेजने के लिए। तो हम यहाँ लिखेंगे S M T P dot Gmail dot com. उसके बाद इन्वर्टेड कोट्स यानी कि डबल कोट्स के अंदर हमें लिखना होगा उस ईमेल एड्रेस को जिसका हम यूज़ करेंगे मेल्स को भेजने के लिए। तो हम यहाँ डबल कोट्स के अंदर मेंशन करते हैं यू, यू का मतलब user, Nehra classes tester at Gmail dot com, एक टेस्टर वाला अकाउंट मैंने बना रखा है। उसके बाद डबल कोट्स के अंदर हम कैपिटल पी लिखेंगे जिसका मतलब है पासवर्ड, और यहाँ जो आपने वन टाइम पासवर्ड वहाँ से सेव किया था अभी जो पिछले स्टेप में मैंने आपको दिखाया था गूगल पर, वो आपको यहाँ पेस्ट करना है। और फिर आप लिखेंगे डबल कोट्स में capital M colon plain. Save कीजिएगा चेंजेस को। मेरी मेल को हैक करने की कोशिश मत करना, हालांकि मैं इस पासवर्ड को हटा दूंगा थोड़ी देर के बाद। तो आपने ये चेंजेस डिफाइन कर दिए इस फाइल के अंदर, इन चेंजेस को सेव कर दिया। अब आपको send mail dot M C file को वी आई एडिटर में ओपन करना है। तो हम वी आई एडिटर का यूज़ करेंगे, send mail dot M C वाली फाइल को ओपन करेंगे और नीचे आ जाइए स्क्रॉल डाउन करते हुए, और आप यहाँ एक बार सेट एन यू करके लाइन नंबर भी अगर देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। आप नीचे आ जाइए, नीचे आ जाइए। अब यहाँ आपको लाइन नंबर 26 पर जाना है, 26, और यहाँ से जो डी एन एल लिखा हुआ है इस लाइन के स्टार्टिंग में उसको हटा देना है। डी एन एल का मतलब है कि ये लाइन कमेंटेड है, इसको रीड नहीं किया जाना। अगर आप उसको हटा देंगे तो ये लाइन अब रीड होगी, ये इनेबल हो जाएगी। तो इसमें लिखा है define smart host, smart host का हम यूज़ कर रहे हैं, और SMTP के बाद लिखा हुआ है योर सर्विस प्रोवाइडर। यहाँ से आपको योर सर्विस प्रोवाइडर को हटा देना है और यहाँ आपको लिखना है SMTP के बाद डॉट जी मेल डॉट कॉम। मेरी आवाज़ वगैरह आ रही है ना सभी दोस्तों को? हेलो, यस
हेलो सर।
भाई, लाइव कर रहा हूँ, बताओ,
अच्छा अच्छा, आ, बस एक ही बात बताना था सर, पूछना था एक ही बात।
मैं कॉल बैक करता हूँ अभी। देखिए S M T P dot Gmail dot com आपको यहाँ लिखना है। सॉरी इंटरप्शन के लिए, मुझे लगा शायद आप में से किसी को आवाज़ नहीं आ रही होगी तो किसी ने कॉल किया है। तो स्मार्ट होस्ट और उसके बाद S M T P dot Gmail dot com हमें यहाँ लिखना है। चेंजेस को सेव कर देना है।
और एक चीज़ इसमें छूट गई, दोबारा फाइल को ओपन करते हैं। जहां आपने ये S M T P dot Gmail dot com लिखा, इसके नेक्स्ट लाइन में आ जाइएगा और यहाँ आपको लिखना है फीचर। अब फीचर हम कौन सा यूज़ कर रहे हैं, ऑथेंटिकेशन इन्फॉर्मेशन वाला, यानी कि एक फीचर हम यहाँ डिफाइन कर रहे हैं जिसमें कि हमने जो ऑथेंटिकेशन इन्फॉर्मेशन है वो फाइल में डाली हुई है, यानी कि हमारी जो ईमेल आईडी है और उसका पासवर्ड, उसका यूज़ करना है अकाउंट के क्रेडेंशियल्स को वेरीफाई करने के लिए, जिससे हमें मेल भेजनी है। तो वो हम यहाँ डिफाइन कर रहे हैं ऑथ इन्फो फाइल और सेव कर देते हैं इसको। तो send mail dot M C file को हमने सेव कर दिया। अब मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, एक बार कंटेंट्स को लॉन्ग लिस्ट करके इस डायरेक्टरी के। देखिए यहाँ अभी ऑथ इन्फो नाम की फाइल बन चुकी है, ऑथ इन्फो डॉट डी बी नाम की कोई फाइल नहीं है। मतलब ऑथेंटिकेशन इन्फॉर्मेशन की जो फाइल थी इसमें आपने मैनुअली यूज़र आईडी और पासवर्ड मेंशन किया था, वही फाइल यहाँ है। तो यहाँ एक आपको एनक्रिप्टेड पासवर्ड के साथ फाइल क्रिएट करनी होगी, वो भी हम अभी नेक्स्ट स्टेप में करेंगे। लेकिन क्योंकि हमने अभी जो चेंजेस किए हैं वो किए हैं send mail dot M C file के अंदर। अब हम इन चेंजेस को इंप्लीमेंट करना चाहते हैं जो मेन कॉन्फ़िगरेशन फाइल है send mail की, यानी कि send mail dot C F, उसके अंदर। तो इन चेंजेस को प्रोसेस करने के लिए हम यहाँ एम फोर प्रोसेसर का यूज़ करेंगे, एम फोर कमांड का यूज़ करेंगे। तो हम लिखेंगे M four send mail dot M C, यानी कि यहाँ से जो चेंजेस है कहाँ चले जाएँ वो send mail dot C F file के अंदर। एंटर प्रेस कर दिया। तो जो चेंजेस हमने इस फाइल में किए थे, कौन से चेंजेस, हमने अपना सर्विस प्रोवाइडर डिफाइन किया था S M T P dot Gmail dot com और ऑथ इन्फो फीचर का यूज़ किया था, तो वो चेंजेस हमने डिफाइन कर दिए इस फाइल में। हम कभी भी send mail dot C F file को डायरेक्टली एडिट नहीं करते हैं, मेक श्योर करना आप कभी भी इस फाइल को ना छेड़ें। उसके बाद मैंने आपको दिखाया था ऑथ इन्फो डॉट डी बी वाली फाइल क्रिएट नहीं हुई है, जिसमें कि एनक्रिप्टेड पासवर्ड होता है और ऑथेंटिकेशन इन्फॉर्मेशन होती है, तो वो भी हमें क्रिएट करनी होगी। तो उसको क्रिएट करने के लिए हम यहाँ कमांड चलाएंगे make map. Make map command क्या करती है, ये आपकी ऑथेंटिकेशन इन्फॉर्मेशन फाइल के अंदर जो पासवर्ड है उसे एनक्रिप्ट करके एक दूसरी फाइल बनाती है ऑथ इन्फो डॉट डी बी के नाम से, उसमें सेव करने का काम करती है। और हैश क्यों, हैश मतलब एनक्रिप्शन के लिए। कमांड चला दी। अब हम अगर यहाँ लॉन्ग लिस्ट करेंगे कंटेंट्स को तो आप देखेंगे कि ऑथ इन्फो डॉट डी बी नाम की फाइल यहाँ हमें दिख गई जो पहले नहीं थी। <clears throat> और इस फाइल को अगर आप ओपन करेंगे तो देखिए क्या होगा, एनक्रिप्टेड पासवर्ड इस फाइल के अंदर आ चुका है। ठीक है जी, अब हम आगे चलते हैं। <clears throat> आपका कॉन्फ़िगरेशन हो चुका है। अब आपको सर्विस को स्टार्ट और इनेबल करना है। तो system C T L enable hyphen hyphen now send mail, service start हो गई, इनेबल भी हो जाएगी, यानी कि बूट टाइम पर ऑटोमेटिकली स्टार्ट होना शुरू हो जाएगी। तो एक बार ये सर्विस स्टार्ट और इनेबल हो जाए, हम इसका स्टेटस वेरीफाई करेंगे और उसके बाद हम मेल्स भेजने की कोशिश करेंगे, तो कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट हो जाएगा। दो मिनट तक का समय इसमें लगता है, थोड़ा सा इंतज़ार करना है आपको।
सर्विस स्टार्ट और इनेबल हो चुकी है। System C T L status send mail command चलाकर स्टेटस चेक करते हैं। सर्विस जो है एक्टिव है, रनिंग कंडीशन में है और इनेबल भी हो चुकी है। Everything is going absolutely in the right direction. अब हम यहाँ से mail भेजने की कोशिश करते हैं। तो mail भेजने के लिए या तो आप डायरेक्टली एक mail फाइल बना लें जैसे मैंने आपको दिखाया था, या कंपोज कर लें mail को, या फिर आप एको कमांड का यूज़ कर लें। तो चलिए एको कमांड का प्रयोग करते हैं और यहाँ से एक mail भेजते हैं। साथ में वर्बोज वाला ऑप्शन भी हम यहाँ डिफाइन कर देंगे ताकि हम देख पाएँ कि mail जब सेंड हो रही है तो क्या हो रहा है। मैं लिखता हूँ echo Nehra classes are awesome, ये मैसेज है, ये बॉडी है mail की। mail, उसके बाद हाइफन वी, वी का मतलब वर्बोज, हमें दिखे स्क्रीन पर बैकग्राउंड में क्या हो रहा है। हाइफन एस मतलब सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट में हम डबल कोट्स में मेंशन कर रहे हैं Nehra Classes आर ऑसम। और उसके बाद हम कहाँ ये mail भेजना चाह रहे हैं, तो मैं ये जो mail है ये भेजना चाहता हूँ हमारी जो ऑफिशियल ईमेल एड्रेस है उस पर, यानी कि Nehra classes at the rate Gmail dot com. Nehra classes at the rate Gmail dot com जो हमारी ऑफिशियल ईमेल आईडी है उस पर हम ये mail भेज रहे हैं यहाँ से। जैसे ही मैं एंटर प्रेस करूँगा mail भेजना शुरू कर देगा send mail, और जो डिटेल्स हैं, जो भी बैकग्राउंड में एक्टिविटीज़ हो रही होंगी वो हमें यहाँ दिखना शुरू हो जाएंगी। और इसमें भी हमने कोई फायरवॉल का कॉन्फ़िगरेशन नहीं किया है। उसका रीज़न ये है कि बाय डिफ़ॉल्ट जो आउटगोइंग ट्रैफिक होता है उस पर फायरवॉल कोई रूल नहीं लगाता, वो जनरली अलाउड होता है। इनकमिंग ट्रैफिक को ब्लॉक किया जाता है, उस पर ही हमें रूल्स इंप्लीमेंट करने होते हैं। तो क्योंकि SMTP यहाँ से पैकेट को बाहर भेज रहा है तो हम यहाँ फायरवॉल का रूल नहीं लगाएंगे, इस पर रूल लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आउटगोइंग ट्रैफिक है। एंटर प्रेस करेंगे, देखिए जैसे ही हमने एंटर प्रेस किया तो send mail जो है mail को यहाँ से भेजना शुरू करेगा, और कहाँ भेजेगा, Nehra classes at the rate Gmail dot com वाली हमारी जो आईडी है उस पर। और एक से दो मिनट के अंदर ये mail वहाँ हमें प्राप्त हो जाएगी Nehra classes at the rate Gmail dot com वाली आईडी पर। तो इसको हम वेरीफाई करेंगे थोड़ी देर के बाद वेब ब्राउज़र में इस आईडी से लॉगिन करके, और ये जो mail हमें मिलेगी ये मिलेगी Nehra classes tester at Gmail dot com वाले अकाउंट से, जिसका यूज़र आईडी और पासवर्ड हमने डिफाइन किया था ऑथ इन्फो वाली फाइल के अंदर। अभी mail इसने भेजा नहीं है, अभी ये प्रोसेस कर रहा है। अभी जब भेजेगा तो एक्टिविटीज़ जो हो रही होंगी वो आपको दिखेंगी। मैं एक दूसरा अकाउंट और दूसरा टर्मिनल ओपन कर लेता हूँ सेम मशीन में। थोड़ा सा स्लोली रिस्पॉन्ड कर रहा है सिस्टम क्योंकि बहुत ज़्यादा लोड है और लाइव ब्रॉडकास्ट भी हम इसी सिस्टम से कर रहे हैं। अभी भी प्रोसेस कर रहा है हमारी कमांड को।
इधर हमें प्रॉम्प्ट मिल गया है, शेल प्रॉम्प्ट। इधर भी कोई एक्टिविटी अभी तक शो नहीं हुई है, तो एक बार हम <clears throat> यहाँ से चेक कर लेते हैं। Tail hyphen F var log mail log. देखिए स्टार्टिंग डीमन क्यू के अंदर है, प्रोसेस कर रहा है, थोड़ा सा टाइम लेगा, <clears throat> वेट कर रहे हैं अभी भी, थोड़ा सा स्लोली रिस्पॉन्ड कर रहा है। अभी भी कोई एक्टिविटी शो नहीं है। देखिए अब एक्टिविटी शो हुई है लगभग एक मिनट के बाद। एक मिनट तक जो मेल थी वो क्यू में थी। देखिए यहाँ जैसी एक्टिविटी शुरू हुई, यहाँ देखिए हमें इसकी डिटेल्स भी दिखना शुरू हो चुकी हैं। अभी हमें दिख, दिखेगा यहाँ कि देखिए मैसेज एक्सेप्टेड फॉर डिलीवरी हमें यहाँ दिख भी रहा है और यहाँ से ये मेल जा चुकी है। देखिए यहाँ हमें दिखा मैसेज एक्सेप्टेड फॉर डिलीवरी, जो एड्रेस था वो वैलिड था, वैलिड था, रेसिपिएंट ओके, सब कुछ इसने वेरीफाई कर लिया। और वेरीफाई किसने किया? एमडीयू, जो मेल डिलीवरी एजेंट है वो ये सब काम करता है, जो प्रोक मेल है, तो उसके थ्रू ये वेरीफाई कर लेता है कि जो मेल डिलीवरी एजेंट ने चेक कर लिया कि जो आईडी है वो वैलिड है या नहीं है। और हम यहाँ थोड़ी देर के बाद इस मेल को देख पाएंगे अपने जीमेल वाले अकाउंट में भी। मैं आपको शो भी करूँगा थोड़ी देर के बाद। <clears throat> चलिए मेल यहाँ से जा चुकी है। आ, अब हम एक बार यहाँ से चलते हैं। मैं तो मैं स्क्रीन चेंज करूँगा, यहाँ से डिस्प्ले कैप्चर करता हूँ और मैं चलता हूँ अपनी Nehra Classes वाली आईडी में। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, Nehra classes at the rate Gmail dot com, ये हमारी ऑफिशियल आईडी है। और रूट से हमें एक मेल आई है, Nehra Classes आर ऑसम। देखिए ये वही मेल है जो हमने अभी भेजी थी, ज़ीरो मिनट पहले ये रिसीव हुई है। मैं इसका फ़ॉन्ट साइज़ थोड़ा बड़ा करके आपको दिखाना चाहूँगा। देखिए दस बजकर इकतीस मिनट पर यह मेल हमें प्राप्त हुआ है, Nehra Classes आर ऑसम, और ये मेल हमने भेजा था अपने Linux टर्मिनल से। अब इसी तरीके से हम जो अलर्ट्स हैं उनको कॉन्फ़िगर कर सकते हैं ताकि हम उनको रिसीव कर पाएँ अपने किसी भी पर्टिकुलर ईमेल आईडी पर। तो चलिए अब हम वापस आ जाते हैं। क्यू के अंदर मेल लगभग एक मिनट तक रही, इसने उसको प्रोसेस करने में थोड़ा सा ज़्यादा समय लिया, हो सकता है लाइव ब्रॉडकास्ट की वजह से ऐसा हुआ हो। अब मैं यहाँ से आपको शो करूँगा कि कैसे हम अलर्ट्स को अगर कॉन्फ़िगर करना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं। चलिए, तो सपोज कीजिए हम ये चाहते हैं कि जब भी रूट यूज़र के अकाउंट से कोई लॉगिन करे तो हमारे पास एक अलर्ट मेल आ जाए। तो इस तरह का एक अलर्ट मेल हम कैसे कॉन्फ़िगर करेंगे? तो यहाँ से हम चलते हैं रूट यूज़र वाले टर्मिनल पर, होम डायरेक्टरी के अंदर ही हैं हम। यहाँ अगर आप L S hyphen A L command चलाते हैं तो आपको देखिए देखने को मिलेगा कि यहाँ बैस आर सी के नाम से एक फाइल होती है जो कि प्रोफाइल फाइल है। प्रोफाइल फाइल्स क्या होती हैं, कैसे काम करती हैं, सब कुछ आपको बता चुका हूँ। जब यूज़र लॉगिन करता है तो ये फाइल एग्जीक्यूट होती है। तो इनका हम यूज़ करते हैं अलाइसिस और फंक्शंस वगैरह को डिफाइन करने के लिए। तो इस फाइल को अगर आप ओपन करेंगे, इसमें आपको अलाइसिस वगैरह दिखेंगे। तो इस फाइल के अंदर आप जो अलर्ट है उसको कॉन्फ़िगर कर सकते हैं ताकि जब भी रूट यूज़र से लॉगिन हो, जैसे ही रूट यूज़र लॉगिन करेगा ये फाइल जो है एग्जीक्यूट हो जाएगी और ये एक मेल ट्रिगर कर देगी आपकी ईमेल आईडी पर। तो मैंने जो प्रॉमिस आपसे किया था एस एस एच वाले सेशंस में, वो मैं अब आपको फुलफिल करके दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ आपको ये जो आपकी बैस आर सी वाली प्रोफाइल है इसको वी आई एडिटर में ओपन कर लेना है, रूट यूज़र की जो बैस आर सी प्रोफाइल है। और यहाँ आप इसमें नीचे आ जाइए सबसे लास्ट में, और यहाँ इस फाइल के अंदर अब आपको कुछ लाइनें लिखनी है, वो मैं बता देता हूँ क्या है। आप यहाँ एको कमांड का यूज़ कीजिए, सिंगल कोट के अंदर आप मेंशन कीजिएगा अलर्ट और जो भी आप मैसेज लिखना चाहते हैं वो इस तरीके से echo alert root shell access, कौन सी मशीन पर, उसका आईपी एड्रेस, और फिर कोट क्लोज कर सकते हैं। अब इसके बाद आपको क्या मेंशन करना है, अब आपको यहाँ लिखना है कि किस डेट में एक्सेस हुआ, किसने किया। तो उसके लिए हम यहाँ बैक जो आपका टिल्ट वाला है, जो क्या बोलते हैं इसको, टिक साइन जो होता है, उसका यूज़ करेंगे। डेट और हु, ये कमांड्स हम यहाँ मेंशन कर देंगे। और इसके बाद फिल्टर का यूज़ करेंगे मेल हाइफन एस सब्जेक्ट के लिए, सब्जेक्ट में लिखेंगे अलर्ट रूट एक्सेस, और किस आईडी पर हम भेजना चाहते हैं वाला अलर्ट उसको हमें यहाँ डिफाइन करना होगा। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ अलर्ट रूट सेल एक्सेस, और हम ये आईडी जो यूज़ करेंगे जिस पर हमें मेल रिसीव करनी है, Nehra classes at the rate Gmail dot com. तो ये हमें यहाँ लिख देना है, फाइल को सेव कर देना है। अब मैं दोबारा एक बार आपको इस फाइल को ओपन करके दिखा देता हूँ। देखिए थोड़ा फ़ॉन्ट छोटा करूँगा ताकि आप आसानी से देख पाएँ। Echo root shell access alert के अंदर हमने लिखा है और mail हाइफन एस इस तरीके से ये चीज़ हमने डिफाइन की है। मैं एक बार फ़ॉन्ट छोटा करता हूँ, उसको दोबारा वी आई एडिटर में ओपन करता हूँ, आपको क्लियरली दिख जाए इस तरीके से दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए ये कमांड हमने लिखी है अलर्ट को जनरेट करने के लिए। फाइल को सेव कर लिया है। अब हम यहाँ से क्या करने वाले हैं, जो दूसरा टर्मिनल है उस पर तो हम मेल लॉग को देख ही रहे हैं, मैनेज कर रहे हैं साथ साथ, तो इसको हम फ़ॉन्ट को छोटा कर लेते हैं थोड़ा। यहाँ देखिए अलर्ट्स हमें यहाँ दिखते रहेंगे, जो भी एक्टिविटी चल रही है वो हमें यहाँ दिखती रहेगी। अब यहाँ से जब रूट यूज़र लॉगिन करेगा तो ये फाइल एग्जीक्यूट होगी और ये एक अलर्ट यहाँ से भेजेगी हमारे Nehra classes at the rate Gmail dot com वाली आईडी पर। तो यहाँ से मैं लॉग आउट कर लेता हूँ और मैं दोबारा से लॉगिन करता हूँ। देखिए जैसे ही मैंने दोबारा से लॉगिन किया, ये बैस आरसी वाली जो प्रोफाइल है ये एग्जीक्यूट होगी और ये फाइल जैसे ही एग्जीक्यूट होगी यहाँ से एक अलर्ट मेल ट्रिगर करेगी ये देखिए, और ये अलर्ट मेल हमें मिलेगी हमारी Nehra classes at the rate Gmail dot com वाली आईडी पर। थोड़ा सा स्लोली रिस्पॉन्ड कर रही है मशीन, वेट करना होगा। लॉगिन हो चुका है। जैसे ही लॉगिन हुआ है, जो बैस आरसी फाइल है वो एग्जीक्यूट हुई होगी, वो सोर्स हुई होगी, और जो अलर्ट हमने उसमें डाला था वो अलर्ट यहाँ से सेंड हुआ होगा और वो अलर्ट हमें अब दिखना चाहिए थोड़ी देर के बाद हमारी जो ईमेल आईडी हमने मेंशन की थी, यानी कि Nehra classes at the rate Gmail dot com पर। थोड़ा सा वेट करेंगे जब तक ये अलर्ट मेल यहाँ से सेंड होगा। लगभग एक मिनट का समय इसमें लगेगा, तो हमें वेट करना पड़ेगा। इसके बाद मैं आपके कमेंट्स लूँगा और उसके बाद आपका जो हमेशा अवेटेड Session होता है, यानी कि अवेटेड Session का पार्ट, यानी कि गिव अवे क्विज़, वो हम कंडक्ट करने वाले हैं। और आज का जो गिव अवे क्विज़ होगा उसमें दस क्वेश्चंस होंगे, बीस मार्क्स की क्विज़ होगी, पाँच मिनट का टाइम आपको दिया जाएगा और आज की क्विज़ एनसिबल और linux दोनों पर बेस्ड होगी। देखिए message send accepted for delivery, ये मैसेज हमें यहाँ दिख गया, यानी कि यहाँ से जो मेल था अलर्ट मेल वो जा चुका है। अब हम इंतज़ार करेंगे कुछ सेकंडों का, तब तक ये मेल हमें वहाँ रिसीव हो, हमारी जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है जिसको हमने मेंशन किया था।
और यहाँ रिले मेल का यूज़ हुआ है, हमें साफ साफ ये डिटेल्स में दिख रहा है, जो एक्टिविटी है मेल लॉग्स की उसमें हमें सब कुछ यहाँ से क्लियरली दिख रहा है। चलिए इंतज़ार ख़त्म हुआ, वापस चलते हैं, डिस्प्ले कैप्चर करता हूँ, चलते हैं। देखिए रूट एक्सेस अलर्ट मेल आई है, क्लिक करते हैं। देखिए root shell access, IP address, आज की तारीख, किसने किया, विकास नेहरा ने। सब कुछ हमें यहाँ दिख रहा है। लॉगिन स्क्रीन बाकायदा कौन से टर्मिनल से किया गया है और कौन सी आईडी से किया गया है, किस मशीन से किया गया है, one ninety two dot one sixty eight dot one dot fourteen I P address है जहाँ से किया गया है, सब कुछ हमें यहाँ दिख रहा है। तो इस तरीके से आप लॉगिन अलर्ट्स या दूसरे अलर्ट्स को भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। सपोज कीजिए आपको रिसोर्स यूटिलाइजेशन से रिलेटेड कोई अलर्ट डालना है तो वो आप डाल सकते हैं। तो कोई भी अलर्ट आप यहाँ इस तरीके से ट्रिगर कर सकते हैं। तो आई होप आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा और आज के सेशन से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको हमारा आज का सेशन अच्छा लगा है तो आप चाहें तो इस वीडियो को एक लाइक they सकते हैं, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं। ये ट्रेनिंग हम आपके लिए लेकर आते हैं मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे को नौ बजकर तीस मिनट पर भारतीय टाइम के हिसाब से। वहीं अगर आपको पुराने वीडियोस को एक्सेस करना है तो आर एस सी एस ए के लिए आपको स्टैंडर्ड लेवल की मेंबरशिप ज्वाइन करनी होती है और सर्वर trainings के लिए आपको एक्सटेंडेड लेवल की मेंबरशिप ज्वाइन करनी होती है। एक्सटेंडेड लेवल पर आपका R S C S A complimentary free of cost unlock हो जाता है। अब मैं वापस आ जाता हूँ मेन स्क्रीन पर और अब मैं आपके लिए कंडक्ट करने वाला हूँ हमारी आज की गिव अवे क्विज़, जो कि है नाइन्थ गिव अवे क्विज़। तो उसको मैं कंडक्ट करूँगा और इन सेशंस के जो डॉक्यूमेंटेशन है उसको जो स्टैंडर्ड लेवल के ऊपर वाले मेंबर्स हैं, यानी कि जो एक्सटेंडेड लेवल वाले मेंबर्स हैं, वो एक्सेस कर सकते हैं हमारे गूगल ड्राइव पर। चलिए दोस्तों, तो आपके इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म करते हैं। मैं कोई सेशन कंडक्ट करने वाला हूँ। अभी समय हुआ है दस बजकर चालीस मिनट। तो दस बजकर बयालीस मिनट पर मैं आपको क्विज़ का लिंक प्रोवाइड करने वाला हूँ और क्विज़ में पार्टिसिपेट करने के जो नियम हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको Nehra Classes की ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है और आपको उसमें उसी ईमेल आईडी से लॉगिन कर लेना है जिस ईमेल आईडी से आप इस क्विज़ में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो ये काम आप जल्दी से कीजिए क्योंकि गिव अवे जब हम देंगे तो उसी मेल पर हम एक्सेस देंगे वीडियोज़ का और स्टडी मटेरियल का जिससे आपने ऐप में लॉगिन किया हो और जिसमें जिससे आपने पार्टिसिपेट किया हो क्विज़ के अंदर। क्विज़ के अंदर जिससे पार्टिसिपेट किया होगा वो हमारे लिए सबसे ज़रूरी है। तो अभी मैं टाइम लगा देता हूँ, मैं आपको दस बजकर तिरालीस यानी कि फोर्टी थ्री मिनट्स पर इस क्विज़ का लिंक प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो दस बजकर अड़तालीस मिनट मैं इस पर टाइम सेट किए देता हूँ। दस बजकर अड़तालीस मिनट।
या चलिए दस बजकर पचास मिनट का टाइम मैं इस पर सेट कर देता हूँ। अब मैं इसका लिंक आपको प्रोवाइड करूँगा दस बज के पैंतालीस मिनट पर, दो मिनट के बाद, और आपको इसको पाँच मिनट के अंदर अंदर सबमिट कर देना है दस बजकर पचास मिनट से पहले पहले। तो अब से दो मिनट के बाद मैं आपको क्विज़ का लिंक यहाँ प्रोवाइड कर दूंगा। आज की जो क्विज़ है ये एंसिबल और linux दोनों पर बेस्ड है और इस क्विज Session में टोटल टेन क्वेश्चंस होंगे, हर क्वेश्चन दो मार्क्स का होगा और आपको पाँच मिनट का टाइम दिया जाएगा इस क्विज़ को कंप्लीट करने के लिए। क्विज़ का लिंक मैं आपको जब प्रोवाइड करूंगा तो उसको मैं पिन भी कर दूंगा ताकि आप उसको आसानी से एक्सेस कर पाएँ। चलिए तब तक मैं आपके आपके कमेंट्स ले रहा हूँ। दो मिनट का समय अभी हमारे पास है। हम्म, चलिए सबके कमेंट्स ले लेता हूँ। हम्म, <clears throat> बहुत सारे कमेंट्स आए हैं। जॉनी बासा जी गुड इवनिंग, अनिल पैनुमाला जी, रिंकू भाई, जोहर भाई, गौरव कुमार जी, श्रीकांत, मुकेश कुमार, चंद्र शर्मा भाई, अशीम हसन, जोहर, राजेश आर गोडवा जी, अभिजीत भाई, नाजिमा रहमान किचन, अनिरुद्ध वर्मा जी, राजेश भाई, अनिरुद्ध वर्मा जी, अंकित चोपड़े, अमित पांडे जी, विजय सोनावे, दीनानाथ पाल, आलोक मिश्रा भाई, सिस प्रो जी आप फिर आ गए यार, आपने इतनी सारी मेल कर रखी है सिस प्रो भाई, कैसे करके मानोगे? स्पैमिंग करोगे ब्लॉक कर दिए जाओगे, कोई फ़ायदा नहीं है, मैंने आपको पहचान लिया है। मोहम्मद सलमान जी हाय, सुधांशु स्टोन गेमिंग जी, आज तो गिव अवे मैं लेकर जाऊंगा। चलिए ऑल द बेस्ट, भगवान करे आप सारे गिव अवे जीतें। अमित पांडे जी कह रहे हैं प्लीज़ शेयर दी Session, बिल्कुल आप चाहें तो Session को शेयर कर सकते हैं। समसेरा जी कह रहे हैं all the best stone gaming, thank you. Sanjay Yadav ji कह रहे हैं at what time class start, नौ बजकर तीस minute, Monday Wednesday Friday. Rajesh Kumar ji, Pawan ji, Vishal भाई, हरी कृष्णा जी ने मैसेज वापस ले लिया। नेट सर्फ नेटवर्क पहली बार पता चला, thank you. Mayur Gunjal ji, I was not aware, thank you. Ghost rider ji कह रहे हैं फर्स्ट टाइम पता चला, चलिए थैंक यू। गौरव कुमार जी कह रहे हैं only know about the wall command, thank you भाई। डैरी जी कह रहे हैं हाय। अंकित चोपड़े जी कह रहे हैं ओके आई न्यू इट। चलिए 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 संजय यादव जी, नील भाट, नील भाई, अंकित भाई, गौरव कुमार कह रहे हैं सर RHEL 9 के लिए मिनिमम सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन क्या होना चाहिए? Minimum two G B of RAM और minimum two C P Us. Ankit Chopde कह रहे हैं interview question, what is the difference between SMTP, POP3, IMAP and what is the port number? बिल्कुल मैंने आपको बता दिया ये सब कुछ। सबूर आमिर जी कह रहे हैं सर प्लीज़ टेल इंडस्ट्री में Mail Server का यूज़ है। हाँ जी बिल्कुल यूज़ है, बहुत सारा इनफैक्ट यूज़ है मेल सर्वर्स का। कई बार अपने खुद के डोमेन के लिए भी आपको Mail Server कॉन्फ़िगर करना होता है, तो आपको सब कुछ आना चाहिए। आने वाले टाइम में आपको बहुत सारे मेल सर्वर्स मैं यहाँ कॉन्फ़िगर करके दिखाऊंगा जिनको वेब के थ्रू आप एक्सेस भी कर सकते हैं। हैंगआउट बड़ी कह रहे हैं fabulous session, thank you. Ankit Chopde कह रहे हैं ज़बरदस्त माहौल, वेरी हेल्पफुल।
Thank you thank you Shrikant भाई, ऑसम Session थैंक यू बोल रहे हैं, थैंक यू जी। अमित पांडे जी कह रहे हैं awesome session, thank you. Sis pro जल्दी जल्दी लाइक कर दो 200। <laughs> भाई कैसे करके मानोगे सिस प्रो, तुमने तो यार तीन तीन डेवलपर्स को तंग कर दिया है, तीन तीन क्रिएटर्स को। Tulsi Kumar ji sir SAN storage related कुछ टॉपिक फ्रॉम झारखंड, चलिए कोशिश करूँगा इस ट्रेनिंग के बाद आपके लिए लेकर आऊँ। Very informative Yogesh Joshi, thank you भाई। Saboor Aamir, email reply when we can see in Linux, हाँ वो आने वाले टाइम में आपको सीखने को मिलेगा। चलिए टाइम हो चुका है और मैं आपको क्विज का लिंक प्रोवाइड किया देता हूँ। पाँच मिनट का टाइम आपको दिया जाता है, जल्दी से आप क्विज कंडक्ट कीजिए, पाँच मिनट के अंदर अंदर सबमिट कीजिएगा। मैंने क्विज के लिंक को यहाँ पिन कर दिया है आप लोगों के लिए, फटाफट से आ जाइए। All the very best to all of you, all the 85 people who are there on the live feed right now. आप सभी लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं और मैं चाहता हूं कि आज पचासी के पचासी ही हमारी क्विज से मेंबरशिप जीत जाएं आर एच सी एस ए की हमारी ऐप के अंदर। डायरी कह रहे हैं पैचिंग कॉन्सेप्ट्स, आने वाले टाइम में वीडियोस आएंगी पैचिंग की भी, मल्टी पाथिंग की भी, चिंता मत कीजिए। पोस्ट फिक्स के बारे में अनुज कुमार जी एक ही दिन में सारा सीख लोगे, नेक्स्ट Session पोस्ट फिक्स का ही लेकर आऊँगा, चिंता ना कीजिए। सीक्वेंस में चलिए, मैं गारंटी दे रहा हूँ जैसे मैं सिखा रहा हूँ ऐसे किसी ने सिखाया नहीं होगा और इतना ईजीली आपको सारी चीज़ें कोई प्रोवाइड नहीं करेगा। बहुत ज़्यादा मेहनत मैं करता हूँ इन सब सेशंस को आपके लिए लेकर आने के लिए, सारे जो कॉम्प्लेक्स कॉन्सेप्ट्स हैं उनको आसान बनाने कर आपको डिलीवर करने के लिए। तो सिर्फ आप सपोर्ट बनाए रखिए, वीडियोस को ना केवल लाइक करते रहिए बल्कि मैं कहूँगा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिए। तो अभी तक भी अगर आपने वीडियो को लाइक ना किया हो तो प्लीज़ कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लीजिए, क्योंकि ये सब कुछ मैं उस कॉस्ट पर प्रोवाइड कर रहा हूँ जिस पर कोई करेगा नहीं। ऑलमोस्ट मान के चलिए स्कूल ट्यूशन्स की भी फीस इससे ज़्यादा ही होती है। मुझे पता चला पुणे में लोग पचास हज़ार से पचपन हज़ार रुपये तक चार्ज कर रहे हैं आर एस सी एस सी की ट्रेनिंग और सर्टिफिकेशन का। तो उस हिसाब से तो हमारी जो मेंबरशिप की कॉस्ट है वो तो कुछ भी नहीं है। और कॉस्ट को भी छोड़िए, लाइव सेशंस तो फ्री ऑफ कॉस्ट ही हैं। मैं कभी किसी को फोर्स भी नहीं करता हूँ कि आप मेंबरशिप लीजिए, आप लाइव Session ज्वाइन कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, वो हमारे लिए सबसे बड़ी चीज़ है। उससे बड़ी कोई आप कह सकते हैं कोई संपत्ति नहीं है हमारे लिए। आपका सपोर्ट है जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। मैं थोड़ा पानी पी लेता हूँ, आज मेरा मुंह दुखने लगा है बोलते बोलते। मुझे लगा नहीं था कि इतना लंबा Session हो जाएगा, लेकिन फाइनली जो मेरी सौ से ज़्यादा घंटे की मेहनत थी वो रंग लाई और आपके लिए एक ज़बरदस्त Session मैं लेकर आ सका।
जल्दी से आप क्विज़ कंडक्ट कीजिए। दो मिनट का टाइम हो चुका है, तीन मिनट का समय शेष है आपके पास। तीन लोगों ने क्विज़ को सबमिट भी कर दिया और एक बंदे ने मेंबरशिप जीत भी लिया। अरे वाह, आज का क्विज सेशन बहुत ही आसान मैंने रखा था। इनफैक्ट दो लोगों ने मेंबरशिप जीत ली है क्विज़ में, और एक तो हमेशा की तरह वही हैं पुराने हमारे हमारे सब्सक्राइबर, हमारे मेंबर जो हर क्विज़ को जीतते हैं। नाम अभी रिवील नहीं करूँगा। सत्या जी कह रहे हैं please let me know do you take online classes separately. नहीं भाई साहब, इतनी हिम्मत नहीं बचती, इतना समय भी नहीं होता कि वन टू वन क्लासेस ले पाऊँ। पहले लिया करता था कॉरपोरेट trainings वगैरह, अब वो भी बंद कर दी हैं, क्योंकि मेरा जो फोकस है वो ये है कि किस तरीके से हम इस चैनल को उस मुकाम पर ले जाएं। मैं अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट एफर्ट डाल रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि एक linux का ओशन मैं यहाँ खड़ा कर दूँ, जिस पर जो आ जाए वो इसमें गोते लगाता रहे, नॉलेज पाता रहे और हर बार जब भी गोता लगाए एक मोती निकाल के लाए। तो जितनी मेहनत मैं इन सेशंस को बनाने के लिए करता हूँ, उम्मीद है आप भी उससे आधी तो ज़रूर करेंगे, ताकि आप इन सारे कॉन्सेप्ट्स को न केवल समझ पाएँ बल्कि उनको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट भी कर पाएँ। हमारे सारे सेशंस प्रैक्टिकल बेस्ड होते हैं, सारी चीज़ें मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ। लाइव फीड में मैं गारंटी देता हूँ कोई भी ट्रेनर रेयरली आपको ये करके दिखाने वाला है, क्योंकि इसके लिए बहुत बैकग्राउंड वर्क करना होता है। आपको रिसोर्सेज चाहिए, आपको उस तरह की मशीन चाहिए, आपको आ, सारी टेस्टिंग और सब कुछ करके पहले से फिक्स करके रखना होता है। और उसके बावजूद भी कई बार मेरे साथ भी चैलेंजेस आ जाते हैं। मैं जो चाहता हूँ, मैं ये चाहता हूँ कि जो मैं दिखाऊँ आपको सब कुछ आपकी आंखों के सामने दिखे, कुछ भी ऐसा ना हो कि जिसको भाई आप खुद से कर लीजिएगा, ऐसे कर लीजिएगा। हम दूसरों की तरह नहीं है कि आप पे डाल दें। जो इस चैनल पे आ जाएगा उसे मैं linux का चीता बना दूंगा, ये मेरी गारंटी है। और linux का स्क्रैच से लेके एडवांस लेवल तक का वो ज्ञाता हो जाएगा, उसे कभी linux में प्रॉब्लम नहीं आएगी जिसने हमारे चैनल से linux सीख लिया। एक ही मिनट बचा हुआ है, जल्दी से आप क्विज़ को सबमिट कीजिएगा। इनफैक्ट 45 सेकेंड्स बचे हुए हैं, जिसने सबमिट ना किया हो फटाफट क्विज़ को सबमिट कर दीजिए। उसके बाद हम कोई भी रेस्पॉन्स एक्सेप्ट नहीं करेंगे और ये फॉर्म क्लोज हो जाएगा 30 सेकंड के बाद। सैंतीस रेस्पॉन्सेज हमें मिल चुके हैं और आज बहुत सारे लोगों ने मेंबरशिप जीती है। सच में मेरी वोट लगने वाली है, मेरा सर्वर क्रैश ना हो जाए ऐप वाला एक्सेस देते देते। अब मैं जानबूझ के ये कॉन्सेप्ट लेके आया हूँ, मैं चाहता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हम मौका दें जो दूसरे कंट्रीज़ वगैरह से हैं, जो शायद या तो अफोर्ड नहीं कर पाते या जहाँ मेंबरशिप नहीं है। लेकिन जो पार्थ है उसका, उसी को उसका लाभ मिलेगा। जिसने थोड़ी सी क्यूरियोसिटी जगा रखी होगी, थोड़ा बहुत जानता होगा, सीखना चाहता होगा, वही मेंबरशिप जीत सकता है। इसलिए क्वेश्चंस जो हैं वो बहुत ईजी मैंने रखे हैं। चलिए दस सेकंड बचे हैं, उसके बाद जो फॉर्म है वो क्लोज़ हो जाएगा और कोई भी रेस्पॉन्स एक्सेप्ट नहीं कर पाएगा। चलिए फॉर्म क्लोज हो चुका है, अब आप कोई भी रेस्पॉन्स अपना सबमिट नहीं करा सकते हैं। टोटल पैंतालीस लोग हैं जिन्होंने आज पार्टिसिपेट किया था हमारी क्विज़ में।
आठ लोग ऐसे हैं जिनके अट्ठारह मार्क्स हैं, तीन लोग ऐसे हैं जिनके सोलह मार्क्स हैं और दो लोग ऐसे हैं जिनके चौदह मार्क्स हैं। तो जो विनर्स हैं वो हैं तीन लोग सोलह वाले और आठ लोग अट्ठारह वाले, यानी कि आठ और तीन ग्यारह लोगों ने मेंबरशिप जीत ली है हमारे ऐप के अंदर। अब मैंडेटरी चीज़ क्या है, आपको ऐप डाउनलोड करके इंस्टॉल करनी है, उसमें सेम आईडी से लॉगिन करना है जिस आईडी से आपने यहाँ क्विज में पार्टिसिपेट किया था। उसके बाद जो दूसरा काम है वो क्या करना है वो आपको मैं अब दिखाने वाला हूँ। आपको अपने लिंक्डइन प्रोफाइल पर जाना है और हमारा आज का जो Session है इसका लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, उसको आपको शेयर करना है अपने लिंक्डइन प्रोफाइल पर। चलिए मैं लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ आपको आज के इस Session का। ये जो है आज के इस Session का लिंक है, यूआरएल है, मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया, उसको पिन भी कर दिया है। अब आपको इसको शेयर करना है अपने लिंक्डइन प्रोफाइल पर और मुझे टैग करना है। मैं आपको दिखा भी देता हूँ, ये मेरी आईडी है विकास नेहरा। इस आईडी को आपको टैग करना है और उस पोस्ट का लिंक, जो पोस्ट आप यहाँ डालेंगे लिंक्डइन पर, उसको हमें प्रोवाइड करना है अपने स्कोर के साथ Nehra classes at the rate Gmail dot com वाली आईडी पर। ये काम आपको करना है। उसके बाद आपको हम मेंबरशिप का एक्सेस दे देंगे ऐप के अंदर। चलिए अब आपके स्कोर्स को रिवील करने की बारी है। कितने लोग ऐसे हैं जो तैयार हैं अपने स्कोर्स देखने के लिए? जल्दी से मुझे यस या नो में रिप्लाई कीजिएगा। क्या आप तैयार हैं अपना स्कोर देखने के लिए? मैं सभी के स्कोर्स यहाँ दिखाने वाला हूँ। Are you ready guys? चलिए तो चलते हैं वापस, करते हैं डिस्प्ले कैप्चर, चलते हैं इधर गूगल फॉर्म्स पर। बहुत सारे लोगों के आंसर्स हमें चैट में मिल रहे हैं, यस यस बोल रहे हैं। चलिए स्कोर्स रिवील करते हैं। तो देखिए तीन लोग हैं सोलह मार्क्स वाले और आठ लोग हैं अट्ठारह मार्क्स वाले। चलिए रिवील करते हैं scores. Rajkumar four marks, Azim Hasan eighteen marks, you are the winner, congratulations. Melody music यानी कि हमारे कोट बड़ी एटीन मार्क्स, और कोट बड़ी हमेशा हर क्विज में पार्टिसिपेट भी करते हैं और उसको जीतते भी हैं। अंकित चोपड़े डी चोपड़े टू मार्क्स, कमल भाई eight marks, Anuj cam twelve marks, Baghel ji eight marks, Rana Hussain eight marks. दूसरे विनर हैं ए बी सी डॉट अभी जीरो टू सिक्सटीन मार्क्स के साथ, Pushpendra ji twelve marks, Yogesh Joshi four marks, Maninder Singh ji 8 marks, Haider 209 18 marks, he is also the winner. Singham 8 marks, Javed 8 marks, Mayur Gunjal 8 marks, A K Mayur 10 marks, R J 21 Rajesh 10 marks, Anirudh Verma 16 marks, he is also the winner. Mayur 428 4 marks, Ahmed 6 marks, Ganesh 10 marks, Kaka Saheb 12 marks, Dilip Joshi 8 marks, Khurshid Ali 8 marks, Roshan 4 marks, Priyansh Patel 18 marks, he is also the winner. Engineer M S Alam 12 marks, Ajay Bhalla 10 marks, Amit 69 14 marks, Gangadhar 18 marks, he is also the winner. Dev Sys ADM 10 marks, Jeevan 18 marks, Engineer Lavkush Pandey 18 marks, again Lavkush Pandey won the membership. Abhishek 16 marks, he is also the winner. Ram 4 marks, Shardul Tripathi 18 marks, Shardul is also the winner. Sen Kanil 8 marks, Sahaj Sajaj 8 marks, Rajbhar 6 marks, Gulati Himanshu 8 marks, Neel 10 marks, Viskal Deshmukh 2 marks, M S Sachin 12 marks, Sudhanshu Mishra 14 marks. ये आपके स्कोर्स हैं, मैं इनको यहाँ से रिलीज़ भी कर देता हूँ। किसी का मिस तो नहीं हुआ? जी नहीं। चलिए मैं इनको रिलीज़ कर देता हूँ। आपको अपनी जो रजिस्टर्ड ईमेल एड्रेसेस हैं उन पर ये स्कोर्स मिल जाएंगे। अब आपको जो करना है वो मैं आपको बता चुका हूँ। आपको आज के इस स्ट्रीम का लिंक शेयर करना है अपने लिंक्डइन प्रोफाइल पर मुझे टैग करते हुए, और आपको जो आपकी पोस्ट है उसका लिंक और अपना स्कोर दोनों हमें प्रोवाइड करना है Nehra classes at the rate Gmail dot com वाली आईडी पर। तो आपको हम मॉर्निंग तक ऐप में मेंबरशिप का एक्सेस और स्टडी मटेरियल का एक्सेस प्रोवाइड कर देंगे, लेकिन ये काम आपको अभी 12 बजे से पहले करना है। आपके पास एक घंटे से ज़्यादा का समय है, तो आप ये काम अभी फटाफट कर दीजिएगा और सेम आईडी से आपको लॉगिन करना होगा ऐप के अंदर भी। अब मैं आ जाता हूँ वापस, तो मशीन को पावर ऑफ कर देते हैं। तो दोस्तों मुझे बताइएगा कि हमें आज के Session से क्या-क्या सीखने को मिला, आपको आज का Session कैसा लगा, मुझे इस वीडियो में बाद में कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और वो कौन-कौन सी चीज़ें थी जो आज के Session में आपके लिए बिल्कुल नई थी, जिनके बारे में आपको पता नहीं था, वो कौन-कौन से कॉन्सेप्ट्स थे जो आज आपने नए सीखे। प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा। आपका कोई और कमेंट आया तो एक बार चेक कर लेते हैं। आज का क्विज़ इजी था, मैं क्विज़ इजी ही रखता हूँ, इनको बनाने में भी बहुत मेहनत लगती है, फिर भी आप लोग ज्वाइन नहीं करते हैं लाइव फीड को, अब मैं क्या बताऊँ।
स्टोन गेमिंग कह रहे हैं फाइनली फाइनली सो लॉन्ग। चलिए, मैंने आपको ऑल द बेस्ट भी बोला था, मुबारक हो आपको। ली मेरिडियन कह रहे हैं कॉन्ग्रेट्स। सत्य जय बोल रहे हैं sir S M T P mail server पर पूरा लाओ वीडियो। पूरा है भाई SMTP पर, अभी और भी वीडियोस आएंगे, एक ही Session में सब कुछ थोड़ी ना सिखा दूंगा मैं आपको। अभी कम से कम Mail Server के हम आपके लिए पाँच से छः वीडियोस लेकर आएंगे। आज बहुत लोग जीते हैं। हाँ जी, पूरा लिंक्डइन आईडी डालने की ज़रूरत नहीं है, at the rate Vikas Nehra लिखो आ जाएगा। नील भाई आपको बस इतना ही करना है। Two more double century. LinkedIn ID चलिए मैं प्रोवाइड भी कर देता हूँ, लिंक्डइन आईडी आप मांग रहे हैं तो, हालांकि आईडी की ज़रूरत नहीं है, आप at the rate Vikas Nehra लिखेंगे आ जाएगा, या फिर at the rate Nehra classes लिखेंगे तो भी आ जाएगा। मैं आईडी आपको प्रोवाइड कर देता हूँ यहाँ चैट में भी, और मैं इसको पिन भी कर देता हूँ। चलिए दोस्तों, सभी के कमेंट्स मैंने ले लिए हैं। अब अगर आपको कुछ और पूछना है तो जल्दी से पूछ लीजिए, अगले दो मिनट में आपके साथ जुड़ा रहूँगा, फिर उसके बाद हम आज के Session को बंद करते हैं। आपसे एक और रिक्वेस्ट रहेगी कि आप कम्युनिटी टैब ज़रूर विजिट किया करें, वहाँ आपके लिए बहुत कुछ यूज़फुल है जो मैं प्रोवाइड कराता रहता हूँ। बहुत सारे इन्फॉर्मेशन, बहुत सारे पोस्ट्स, बहुत सारे कमांड्स, बहुत कुछ आपको वहाँ देखने को मिलता है। तो कम्युनिटी टैब ज़रूर विजिट किया करें चैनल पे। और प्लेलिस्ट जब आप फॉलो कर रहे हो तो कोशिश कीजिएगा उसको प्रैक्टिकली करके देखें चीज़ों को, अपने नोट्स खुद बनाएं। अपना एक रजिस्टर ले लीजिए या फिर एक नोटपैड वर्ड की या किसी भी फाइल में आप उन नोट्स को सेव करते रहिए। अब नेक्स्ट क्विज़ कब है, कल्पेश भाई करें। नेक्स्ट क्विज़ होगा दोस्त नेक्स्ट Session में, यानी कि बुधवार को। अगर Session आप लोग लाइक टारगेट कंप्लीट करते हैं तो Session ज़रूर होगा। क्विज़ मैं कंडक्ट करने की कोशिश करूँगा। क्विज़ बनाने में भी बहुत मेहनत लगती है, एक दो घंटे लग जाते हैं क्विज़ बनाने में, क्वेश्चन सेलेक्ट करना, फिर उसको अरेंज करना, फिर उसमें मार्क्स वगैरह अलॉट करना, उसको ऑटोमेट करना, टाइम लगता है। नेजी ओएस में Mail Server डाउन का भी मैसेज सेंड होता है। अगर अचानक से सर्वर डाउन हो गया तो नेजी ओएस पे तो वो दिख जाएगा, लेकिन यहाँ से मेल सेंड नहीं होगा। मेल सेंड करने के लिए ये वाला मेथड यूज़ नहीं करते हैं। वो कनेक्टिविटी चेक करने के लिए आप फिर दूसरे तरीके हैं जिनको आप यूज़ करेंगे। Linux वर्ड जैसे कंटेंट लेके आओ विमल डागा सर जी जैसे। नील भाई कौन से ए, विमल डागा जी का तो I think एक linux पे फोकस नहीं है, वो बहुत सारे कंटेंट आपके लिए लाते हैं, लेकिन मैं गारंटी देता हूँ विमल डागा जी हमारे जितना इनडेप्थ linux नहीं पढ़ाते हैं। उनका मैंने देखा है, वो आपको ओवरऑल सारे टूल्स सिखाते हैं जो अपने आप में अच्छी चीज़ें आपको आना चाहिए। मेरा फोकस linux है। पहले मैं ये चाहता हूँ कि जो रेड हैट के ऑफिशियल सर्टिफिकेशन है वो सारे मैं कवर कर दूँ, वो भी इनडेप्थ जाके। जैसे कि आपने R H C S C complete कर लिया, आर एच सी हम स्टार्ट करेंगे, जो सर्वर्स हैं E X three fifty eight वो हम कवर करने वाले हैं, एनसिबल पूरा कवर हो जाएगा। उसके बाद अगर आप लोग सपोर्ट करते हैं तो और भी बहुत सारे जो कि R H C S, R H C A का पार्ट है वो भी हम कवर करेंगे, जैसे कि सिक्योरिटी वाले जो सर्टिफिकेशंस हैं। तो linux वर्ल्ड में फ़ीस पे करनी पड़ रही है तो भैया वो तो करनी पड़ेगी, फ्री में थोड़ी ना कोई सिखाएगा आपको। नी, नील भाई आप आप लोग उधर फीस दे के सीख रहे हैं, मैं उससे भी अच्छा कंटेंट linux का आपके लिए लाता हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट लाइव में, तो फ़र्क है दोनों में। चलिए दोस्तों आज के Session में इतना ही। हाँ पैचिंग बिल्कुल डेरी भाई, पैचिंग के सेशंस मुझे याद है, मुझे मालूम है कौन कौन से टॉपिक्स बचे हुए हैं। सर्वर्स तो कंप्लीट करने दो, पैचिंग बचा हुआ है, मल्टी पाथिंग बचा हुआ है, और बहुत सारी चीज़ें हैं जो बची हुई हैं जो मुझे लानी है। ओ एस हार्डनिंग के videos बचे हुए हैं, सर्वर सिक्योरिटी का पार्ट बचा हुआ है, तो वो सब कुछ मैं कवर करूँगा। मुझे टाइम दीजिए, मैं अकेला बंदा हूँ, सब कुछ मैनेज करता हूँ, सारे डॉक्यूमेंट्स खुद बनाता हूँ, टेस्टिंग करता हूँ बाकायदा, ऐसे नहीं पढ़ाता मैं आपको हवा में, सारी चीज़ें प्रैक्टिकली करके देखता हूँ, उसको सेट करता हूँ, नए वर्जन पे करता हूँ, तो उन सब चीज़ों में समय लगता है। मैं फिर भी आपके लिए तीन सेशंस लाने को तैयार हूँ, लेकिन अगर आप लोग लाइक टारगेट कंप्लीट करेंगे तो 125 लैक्स का जो टारगेट है वो आपको कंप्लीट करना पड़ेगा Session को शेड्यूल होते ही। तो चलिए आज के Session में अब इतना ही। अब मैं आपसे मिलता हूँ बुधवार को नौ बजकर तीस मिनट पर भारतीय टाइम के हिसाब से, जहाँ मैं आपके लिए पोस्ट फिक्स सर्वर का कॉन्फ़िगरेशन लेकर आऊँगा। तो आई होप आप लाइक टारगेट समय से कंप्लीट कर देंगे और मैं Session समय से डिलीवर कर पाऊँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट Session में नौ बजकर तीस मिनट पर। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय Bharat, good night and take care everyone, bye bye.